नमस्कार दोस्तों, मैं रेवती रमन आप सभी का स्वागत करता हूं Inspiring Agricon लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। जी हाँ दोस्तों, आज बिल्कुल लेक्चर नंबर 11 के साथ हम हाजिर हो चुके हैं। और सबसे पहले मैं आप सभी से क्षमा चाहूँगा because जो क्लासेस है बहुत ही लेट मैं हो पाया हूँ, अप्रॉक्स वन आवर लेट आपकी क्लास हो रही है और रात के बिल्कुल 11:30 होने वाले हैं। Because अभी तक बस ये जो लेक्चर नंबर 11 है इसके नोट्स ही नहीं बन पा रहे थे आज। आज दिन भर बहुत ज़्यादा काम था, तो अभी मैं नोट्स बना के फारिग और एकदम से क्लास ले रहा हूँ आपकी। तो अभी सभी क्लास पे रहेंगे और किसी को भी सोना नहीं है, बेशक रात हो, ठीक है, मैटर नहीं करता है कि रात हो दिन हो, बस आपको स्टडी करते जाना है। क्लियर है? जब तक आपका एग्ज़ाम ख़त्म ना हो, सॉरी, जब तक आपका एग्ज़ाम क्रैक ना हो, तो आप सभी के लिए दिन रात कोई मायने नहीं रखता है, ठीक है। तो इसलिए स्टडी पे ध्यान देना है। और जो स्टूडेंट सभी क्लास में है, कृपया करके आप सभी क्लास में रहिएगा। क्लियर है? क्लास आपको नहीं छोड़नी है। अभी क्लास पे हैं सृष्टि सिंह है, very good evening Srishti Singh ji, Pooja Maurya very good evening, Aditi Anjan very good evening, Mahak very good evening, Purva Jadhav हैं वेरी गुड इवनिंग, और दिवम चक्रवर्ती हैं वेरी गुड इवनिंग दिवम जी। विग्रो भी हाजिर हो चुके हैं, विग्रो भी हाजिर हो चुके हैं हमारे क्लास में। चलिए, am I audible, yes और नो? क्या मेरी वॉइस आ रही है आप सभी को? जल्दी से चलिए देखो, आज जो लेक्चर है आपका वो लेक्चर नंबर 11, इससे पहले हमने लेक्चर 1 टू लेक्चर नंबर 10 तक डिस्कस कर चुके हैं। और आज का जो लेक्चर है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। तो आज हम जो पढ़ने वाले हैं Introduction to Agronomy. Agronomy हम बिल्कुल स्टार्ट करने वाले हैं। General agriculture हम कंप्लीट कर चुके हैं, अब हम Agronomy स्टार्ट करेंगे, जिसमें कि हम इंट्रोडक्शन आज Agronomy की पढ़ने वाले हैं, सीखने वाले हैं। और classification of crops, crops को हम यहाँ पे क्लासीफाई भी करेंगे आज के लेक्चर में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं गारंटी देता हूँ यहाँ से क्वेश्चंस आपको ICAR में राइज होने ही होने हैं इस लेक्चर से। ये मेरी श्योरिटी है, हर साल क्वेश्चंस आ रहे हैं इस टॉपिक से, तो ऐसे में ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको एंड तक ये क्लास देख लेनी है, इसके नोट्स बना लेने हैं, नोट्स आपको एप्लीकेशन में मिल जाएंगे। और जिस स्टूडेंट्स को कोर्स ज्वाइन करना है वो जल्दी से डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाइएगा, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर Inspiring Agricon एप्लीकेशन जल्दी से आप डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, और डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया गया है, आप वहाँ पे जल्दी से कोर्स को परचेज कर लीजिएगा अगर ICAR का आपको कोर्स चाहिए तो। चलिए।
देखो लेट्स स्टार्ट. सभी रेडी है क्लास के लिए? सभी रेडी है ना? ओके ठीक है। देखो हम बात करने वाले हैं एग्रीकल्चर की। एग्रीकल्चर है क्या, ये हम पहले पढ़ भी चुके हैं, ठीक है। एग्रीकल्चर जो आपका लेटिन भाषा से लिया गया है, लेकिन लेटिन लैंग्वेज से लिया गया शब्द है, जो कि आपको आपके दो वर्ड को मिला के बना है, एग्रिक अगर, जिसको बोलते हैं अगर और कल्चरा। अगर का मतलब क्या है? सॉइल और लैंड। कल्चर का मतलब क्या है? कल्टीवेशन, यानी कि it means the cultivation of soil and land. यहाँ पे हम क्या करते हैं? सॉइल और लैंड की कल्टीवेशन करते हैं, किसमें? एग्रीकल्चर में। कृषि, हिंदी में क्या बोलते हैं? कृषि कहा जाता है। और हमने ये भी पढ़ा था जो कृषि है ये आपका क्या है? प्राइमरी सेक्टर है। प्राइमरी सेक्टर है जिसको बैकबोन भी कहा जाता है, रीढ़ की हड्डी कहा जाता है। प्राइमरी सेक्टर इसलिए है क्योंकि इसके ऊपर सभी लोग डिपेंड है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपके एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड है। अगर एग्रीकल्चर होगा तभी आपको फूड मिलेगा, अगर फूड मिलेगा तभी आपको एनर्जी मिलेगी, एनर्जी मिलेगी तभी आप वर्क डन कर पाओगे, अदरवाइज आप काम नहीं कर पाओगे। इसलिए इसको हम प्राइमरी सेक्टर कहते हैं। देखो डेफिनेशन पे आते हैं। यहाँ पे थोड़ी सी डेफिनेशन मैंने आपकी इलेबोरेट की है, जो पहले वाली डेफिनेशन हमने पहले क्लासेस में डिस्कस की थी उससे थोड़ी सी डिफरेंट यहाँ पे डेफिनेशन है। देखिए एग्रीकल्चर इज प्राइमरी ऑक्यूपेशन, ये प्राइमरी सेक्टर है, ठीक है, of human being in which, जिसमें क्या करता है जो ह्यूमन है, he she utilize natural resources, वो क्या करता है? यूटिलाइज करता है नेचुरल रिसोर्सेज को to fulfil his basic needs, जिससे वो अपनी जो बेसिक नीड्स हैं उसको फुलफिल करता है। बेसिक नीड्स क्या होती है इंसान की? वो क्या है आपका फूड है, भोजन है, फाइबर है और आपका शेल्टर है। देखो फूड जो आप खाना खाते हो, ठीक है, खाना जो आप खाते हो ये कहाँ से मिलता है आपको? एग्रीकल्चर से मिलता है। इसके लिए ह्यूमन क्या करेगा? आपके नेचुरल रिसोर्सेज का यूज करेगा इसकी प्रोडक्शन के लिए, फूड की प्रोडक्शन के लिए, वो आपका एग्रीकल्चर में आ जाएगा। वही हम फाइबर की बात कर रहे हैं, जो आप कपड़े पहन रहे हो, ठीक है, रेशम जो है आपका, जो आप कपड़े पहन रहे हो, ठीक है, ये फाइबर से आप क्या है, कॉटन फाइबर क्रॉप्स के एग्जांपल कॉटन है, जूट है, ठीक है। और शेल्टर की बात करें, जो आप घर बनाते हो, घर बनाने के लिए क्या चाहिए आपको? लकड़ी की जरूरत होती है, जो कि आपके किससे आते हैं? एग्रीकल्चर से ही आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका इसमें फोडर भी आ जाएगा, फोडर भी आ जाएगा। फोडर की जरूरत किसके लिए पड़ती है? चारे के लिए, पशुओं के लिए, ठीक है। तो इसलिए क्या करता है ह्यूमन बींग्स एग्रीकल्चर करता है। क्लियर है।
अब यहाँ पे क्वेश्चन ये भी आता है, कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, आपको यहाँ पे हर तरीके से यहाँ पे रेडी रहना है, क्वेश्चन जिस भी फॉर्म में है आपको तैयारी अपनी बेटर करनी है। Father of modern agriculture, modern agriculture के फादर कौन है? तो आप आपके दिमाग में आंसर होना चाहिए नॉर्मन अर्नेस्ट बरलॉग जी। कौन है फादर ऑफ मॉडर्न एग्रीकल्चर? कौन है आपके? नॉर्नेस्ट, कौन है? नॉर्नेस्ट अर्नेस्ट बरलॉग हैं आपके। अगर हम इंडियन फादर की बात करें, इंडिया में जो एग्रीकल्चर के फादर किसी को किसको माना जाता है, पिता किसको माना जाता है? एम एस स्वामीनाथन जी को, जो कि ग्रीन रेवोल्यूशन के भी क्या है, फादर है। M S Swaminathan is also the father of green revolution. ये क्या है, ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर हैं एम एस स्वामीनाथन जी। क्लियर है? इज इट क्लियर है सर? नो। अब देखो हमने एग्रीकल्चर के बारे में थोड़ा सा पढ़ लिया, और बाकी देखो एग्रीकल्चर की जो ब्रांचेज हैं, ऑलरेडी हम फर्स्ट जो लेक्चर है हमारा और इंपॉर्टेंस क्या है एग्रीकल्चर की इंडियन इकोनॉमी में, वो हम बिल्कुल पढ़ चुके हैं फर्स्ट लेक्चर में। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे, जो हमारा मेन आज का टॉपिक है वह है हमारा क्या है कि हम जो पढ़ने वाले हैं, हम पढ़ने वाले हैं Agronomy, Introduction to Agronomy. चलिए लेट्स स्टार्ट. देखो अगर हम इंट्रोडक्शन की बात करें, अगर हम इंट्रोडक्शन की बात करें, जो Agronomy है, Agronomy कौन सी भाषा से लिया गया है? ग्रीक वर्ड है आपका। कौन सा वर्ड है? ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है, जो कि दो वर्ड्स को मिला के बना है डियर एस्पिरेंट। एक आपका एग्रोज है, दूसरा क्या है आपका नोमस है। एग्रोज और नोमस। देखो एग्रोज का मतलब क्या है? फील्ड, या फिर हम क्या बोलेंगे, लैंड बोलेंगे, यानी कि मृदा और जमीन, सॉरी फील्ड और लैंड। जो हमारी फील्ड है जहां पे हम खेती करते हैं उसको क्या बोलते हैं, फील्ड बोलते हैं। लैंड जहां पे हम क्या करेंगे, खेती करेंगे या फिर हम फार्मिंग करेंगे, ठीक है। और नोमस का मतलब क्या है, टू मैनेज। हम क्या करते हैं Agronomy में, क्या करते हैं डियर एस्पिरेंट, हम यहाँ पे क्या करते हैं कि हम फील्ड को मैनेज करते हैं, हम लैंड को मैनेज करते हैं। हम लैंड को क्यों मैनेज करेंगे, हम फील्ड को क्यों मैनेज करें, क्योंकि हमने वहां पे फार्मिंग करनी है। इसमें आपके डिफरेंट डिफरेंट इंटरकल्चरल ऑपरेशंस आ जाएंगे। हम क्या करेंगे Agronomy के अंदर, सबसे पहले फील्ड मैनेजमेंट में हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले वहां पे फील्ड को प्रिपेयर करेंगे, preparation of field for sowing of crops. Crop की शोइंग के लिए, क्रॉप को बीजने के लिए हम क्या करेंगे, प्रिपेयर करेंगे लैंड को, ठीक है, जिसमें हम क्या करेंगे, प्लोइंग करते हैं, जो हमारे स्टबल जो होते हैं, रेसिड्यूज होते हैं प्रीवियस क्रॉप के, उसको हम क्या करते हैं, रिमूव करते हैं, डिस्ट्रॉय करते हैं, या फिर बर्न करते हैं, उनको जलाते हैं, ठीक है। या फिर हम क्या करेंगे, वहां पे प्लोइंग के बाद लेबलिंग करते हैं, उसके बाद हम बेड प्रिपरेशन करते हैं, ठीक है, फिर हम शोइंग करते हैं, फिर हम क्या करेंगे, आपकी हैरोइंग भी की जाएगी, क्लियर है, बीडिंग की जाएगी, आपकी डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस किए जाएंगे, हार्वेस्टिंग की जाएगी, बिनोइंग की जाएगी, थ्रेशिंग की जाएगी। ये सारे जो आपके लैंड में जो भी आपके ऑपरेशंस किए जाते हैं, ये सारे किस में आते हैं, आपके Agronomy में आते जाते हैं, ठीक है, आते हैं, ठीक है। जिसमें हम क्या करते हैं, मैनेज करते हैं फील्ड और लैंड को मैनेज करते हैं। अगर हम यहाँ पे परिभाषा की बात करें, इसकी डेफिनेशन की बात करें, तो dear aspirant, agronomy is a branch of agriculture science. किसकी है? कृषि विज्ञान की एक साइंस कृषि विज्ञान की एक शाखा है, ब्रांच है, which deals with principles and method of crop production, जिसमें हम क्या सीखते हैं, जिसमें हम पढ़ते हैं प्रिंसिपल्स और मेथड्स के बारे में। किसके प्रिंसिपल्स? जो हम क्रॉप को प्रोड्यूस करेंगे, जिस क्रॉप को हम प्रोड्यूस कर रहे हैं उसके प्रिंसिपल्स क्या क्या हैं, उसके मेथड्स क्या क्या हैं उसको प्रोड्यूस करने के, वो हम क्या पढ़ते हैं, Agronomy के अंदर में स्टडी करते हैं। इतना आपको ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट आपका फादर ऑफ Agronomy. Agronomy के पिता किसको माना जाता है? इसके पिता माना जाता है पीटर डी क्रिसेंजी जी को। किसको माना जाता है? पीटर डी डी क्रिसेंजी। इन्होंने एक बुक आपकी बनाई थी, कौन सी? ओपस रूरली रूरलियम कोमोडोरम, ठीक है। अब अगर हम बात करें father of modern modern agronomy, वो कौन है आपके? जिथ्रो टूल जी हैं। कौन है? जिथ्रो टूल जी हैं। ये क्या है? मॉडर्न Agronomy के फादर हैं और इन्होंने बुक जो दी थी हॉर्स होइंग हस्बेंड्री, इनकी एक बुक है, ठीक है। बुक्स भी आपको याद रखनी है क्योंकि क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। आपको Agronomy के जो फादर हैं वो आपको याद रखना है, पीटर डी क्रिस्टियन जी हैं। अगर आपको मॉडर्न Agronomy के फादर पूछा जाए तो जिथ्रो टूल जी आपके क्या है, मॉडर्न Agronomy के फादर हैं, पिता इनको माना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और चलिए नेक्स्ट हम बात करना चाहेंगे, अगर नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट हमारा क्या है, Crops. व्हाट इज क्रॉप? मैंने आपको पहले बताया भी था, ठीक है। What is crop? Crop is a group of plants. ये क्या है? एक समूह है पौधों का। ये क्या है? समूह है पौधों का, ग्रुप है प्लांट्स का, ठीक है। Plants sown after soil preparation, जो कि क्या किया जाते हैं, जैसे हम सॉइल को प्रिपेयर करेंगे, प्रेपरेशन करेंगे, यानी कि सॉइल में हम प्लोइंग करेंगे, लेबलिंग करेंगे, ठीक है। And fulfil only economic aspects. देखो Crops क्या है, ग्रुप है प्लांट्स का, जिसको हम शो करते हैं, uh, लगाते हैं, बीजते हैं, सॉइल को प्रेपरेशन, सॉइल की प्रेपरेशन के बारे में बीजते हैं, ठीक है। And fulfil only economic aspects, हम किसके लिए इसको लगाते हैं, ताकि जो इकोनॉमिक जो एस्पेक्ट्स है वो फुलफिल हो जाए। फॉर एग्जांपल के लिए, ठीक है, इकोनॉमिकल इकोनॉमी में जो नीड है, बेसिक नीड है फूड है, ठीक है। हम क्या करेंगे, फूड को फुलफिल करने के लिए हम क्या करेंगे, Crops को ग्रो करेंगे, ठीक है। अगर हम Crops की बात करें, आपको यहाँ पे एग्जांपल के थ्रू मैं बताना चाहूंगा, आपको हर एक तरह से यहाँ पे कंसेप्ट आपके दिमाग में होना चाहिए, ठीक है। आपका ये क्या है, कोई आपका ये फील्ड है, एक जमीन है। अब इस जमीन में क्या किया आप, यहाँ पे क्या कर रहे हो, इस जमीन पे यहाँ पे आपने क्या किया, यहाँ पे आप राइस लगा रहे हो। क्या लगा रहे हो, इस फील्ड पे आपने राइस लगाए, ठीक है।
अब देखिए अगर हम क्रॉप की बात करें, आपको सिंपल सा रखना, क्रॉप हिंदी में क्या बोलते हैं, फसल बोला जाता है, ठीक है। क्रॉप हिंदी में क्या बोलते हैं, फसल बोलते हैं। अब देखो क्रॉप में सिंपल सा डेफिनेशन में आपको इतना ध्यान रखना है कि क्रॉप आपकी क्या कहलाएगी। आपकी क्रॉप वही कहलाएगी जिसमें आपके प्लांट्स क्या होने चाहिए, आपके फील्ड में सेम तरह के, एक ही तरह के प्लांट्स आपके होने चाहिए। यानी कि अगर आपकी फील्ड जो है, अगर ये फील्ड है, इसमें पूरी फील्ड में आपकी एक ही तरह के प्लांट्स, यानी कि यहाँ पे मैं राइस लगा रहा हूँ तो पूरी फील्ड में क्या होने चाहिए, आपके राइस ही होने चाहिए। अगर आपके पूरी फील्ड में राइस नहीं होंगे तो वो क्रॉप आपकी नहीं कहलाएगी। हम यहाँ पे एग्जाम्पल और भी ले सकते हैं, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे राइस ही होगा, यहाँ पे आपका और भी एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। यहाँ पे मैंने क्या लगाए, आपके राइस लगाए, यानी कि पैडी, धान, ठीक है, धान लगाए मैंने यहाँ पे, पैडी, जिसको पैडी बोलते हैं, ठीक है। पैडी को जैसे आप थ्रेशिंग करोगे इसकी, उसके बाद राइस बनता है, क्लियर है, चावल मिलते हैं आपको। पैडी मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, इस फील्ड पे मैंने क्या लगाया, पैडी लगाए। आपके क्रॉप में इतना ध्यान रखना कि जो आपके प्लांट्स होने चाहिए वो आपके क्या होने चाहिए, आपके एक ही तरह के होने चाहिए, सेम आइडेंटिकल होने चाहिए पूरी फील्ड में। अगर फॉर एग्जाम्पल के आपने क्या किया, थोड़ी सी जगह में आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, आपने थोड़ी सी जगह पे, अगर आपने यहाँ पे थोड़ी सी जगह पे आपने राइस लगाए, फिर आप मेज लगा रहे हो, फिर आप कुछ और यहाँ बीच में लगा रहे हो, कुछ यहाँ पे आपने कुछ और ही क्रॉप लगा ली, तो आपकी वो क्रॉप नहीं कहलाएगी। और आपकी जो लैंड होनी चाहिए वो भी सेम होनी चाहिए और आपकी लार्ज स्केल पे होनी चाहिए। अगर लार्ज स्केल पे आप क्या कर रहे हो, किसी फसल को, किसी पौधे को लगा रहे हो, किसी प्लांट को आप लार्ज स्केल पे लगा रहे हो और जो प्लांट्स आपके वो एक ही तरह के प्लांट्स है, तो वो क्या कहलाएगी, क्रॉप कहलाएगी। बट अगर लैंड आपकी सेम है, उसमें डिफरेंट डिफरेंट आपने प्लांट्स लगा के रखे हैं, वो सेम नहीं है, आइडेंटिकल नहीं है, तो वो हमारी Crops नहीं कहलाएगी। अब देखो वर्ल्ड की अगर बात करें तो यहाँ पे एग्जांपल्स मैंने आपको दे के रखे हैं, ठीक है। जो एग्जांपल्स हैं आपके वो हैं व्हीट, ये क्या क्रॉप है आपकी, पैडी है, मेज है, पोटैटो है। इंडिया की बात करें पैडी, व्हीट, इसको लार्ज स्केल पे लगाया जाता है, ठीक है। इंडिया में लार्ज स्केल पे पैडी और व्हीट Crops को यहाँ पे ग्रो किया जाता है। Is it clear, yes और no? Is it clear, yes और नो? चलिए अब हम क्या करेंगे, classification के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। Crops की classification, classification of crops. देखो ये आपको समझना भी पड़ेगा, टॉपिक अच्छे से समझना पड़ेगा। मैंने इसमें नोट्स बनाने के लिए भी टाइम लगाया है, ठीक है। मैं सुबह से बैठा हूँ, काफ़ी टाइम लगा है। देखो इसके लिए अप्रॉक्स मैं बात करूँ सेवन टू एट आवर्स मुझे इस कंटेंट को बनाने के लिए लगे हैं, इसलिए आपका बहुत रिसर्च करके बना हुआ है, तो इसका बेनिफिट लो और इससे क्वेश्चंस आपके आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तभी आपको यहाँ पे थोड़ा सा मैंने टाइम कंज्यूम इसमें हुआ, तभी आपकी क्लास जो है लेट हो पाई। Classification of the crops. अब देखो Crops को जो classification की बात करें थोड़ा तो देखो मैंने क्रॉप प्रोडक्शन एंड जो मैनेजमेंट वाला जो हमारे टॉपिक्स थे उसमें मैंने आपको बता भी दिया था, ठीक है। बट डिटेल में हमने वहां पे नहीं पढ़ा था, मैंने आपको बताया था जब हम Agronomy में जाएंगे तो वहां पे हम डिटेल में पढ़ेंगे, क्लियर है। तो वो समय हमारा आ चुका है जहां पे हम डिटेल में हर एक चीज को पढ़ने वाले हैं। देखो हम Crops को क्लासीफाई करते हैं सीजन के बेसिस पे, ठीक है। हम Crops को क्लासीफाई करते हैं, classification of crops crops on the basis of economic economically, ठीक है। Classification on the basis of life cycle, ठीक है, classification on the basis of photosynthesis, classification on the basis of social use, classification on the basis of pollination, classification on the basis of photo photo periodism, classification on the basis of botanical classification. ठीक है, ये क्या है, डिफरेंट डिफरेंट आठ तरह से मैंने क्लासीफाई Crops को किया है यहाँ पे, जिनको हम समझने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। बाकी आपने क्रॉप प्रोडक्शन एंड जो मैनेजमेंट चैप्टर है वहां पे भी मैंने आपको तीन तरह से बताया था, यहाँ पे आठ तरह से हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं, जहां से क्वेश्चंस आपके आते ही आते हैं। क्लियर है, एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन की वेटेज तो यहाँ से रहती है, वन और टू क्वेश्चन की आपकी वेटेज यहाँ से रहती है। चलिए देखो हम किसकी बात करेंगे। सबसे फर्स्ट जो हमारी classification है, classification on the basis of season. हम क्या करेंगे, क्रॉप को क्लासीफाई करेंगे किसके बेसिस पे, सीजन के बेसिस पे। किसके बेसिस पे करेंगे, सीजन के बेसिस पे हम क्रॉप को क्लासीफाई करेंगे। ठीक है, अच्छा Rahul Verma good night, very good night जी, आप सो जाइए। ठीक है, हमारी तरफ से भी गुड मॉर्निंग। देखो अगर हम सीजन के बेसिस पे बात करें तो सीजन के बेसिस पे भी Crops को हम तीन तरह से डिवाइड करते हैं। कुछ हमारी खरीफ Crops होती हैं, कुछ हमारी रबी Crops होती हैं, कुछ हमारी जेड सीजन Crops होती हैं। तीन सीजन में हम Crops को ग्रो करते हैं, खरीफ, रबी एंड जेड सीजन। देखिए फर्स्ट जो अगर हम बात करें, फर्स्ट पॉइंट की बात करें, जो खरीफ का शोइंग टाइम रहता है जून जुलाई में क्या करते हैं हम, जून और जुलाई मंथ में खरीफ क्रॉप को हम शो करते हैं। अगर स्पेसिफिक आपसे पूछा जाए तो डियर एस्पिरेंट आपको याद रखना है, जून और जुलाई, 15 जून टू 15 जुलाई, 15 जून से 15 जुलाई के बीच में हम क्या करेंगे, इसकी शोइंग करेंगे, बीजेंगे खरीफ Crops को। अगर हम रबी Crops की बात करें तो इसकी जो आपकी शोइंग टाइम है, ठीक है, यानी कि बीजने का समय जो इस फसल का है वो है अक्टूबर नवंबर में, अक्टूबर मिड अक्टूबर टू मिड नवंबर के बीच क्या करेंगे हम शोइंग इसकी करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे जेड सीजन Crops की। इसका हम क्या करते हैं, कब शो करते हैं इनको हम, मार्च और अप्रैल मंथ में, mid March and mid April month में क्या करेंगे, शोइंग करते हैं किसकी, जेड सीजन Crops की। क्लियर है, फर्स्ट जो हमारा पॉइंट है शोइंग टाइम, ठीक है, उसको हमने तीनों तरीके से हमने क्लासिफाई कर दिया। नेक्स्ट हम बात करेंगे हार्वेस्टिंग टाइम की। देखो हमें पता लग चुका है खरीफ, रबी और जेड सीजन जो Crops है हम कब इनको उगाएंगे। अब हमें पता ये भी होना चाहिए कि जो तीनों सीजन की जो Crops हैं इनकी हम हार्वेस्टिंग यानी कि कटाई कब करेंगे, इनको कब काटा जाएगा। ठीक है, पहली बात यह है कि जब हार्वेस्टिंग कब होती है आपकी, हार्वेस्टिंग तभी हो पाती है जब जो क्रॉप है आपकी मैच्योरिटी स्टेज पे हो। जब मैच्योर क्रॉप हो जाए तो क्या हो, उस टाइम हम क्या करते हैं, हम हार्वेस्टिंग करते हैं। अगर हम हार्वेस्टिंग टाइम की बात करें, हार्वेस्टिंग टाइम जो है आपका खरीफ क्रॉप का सितंबर अक्टूबर है। सितंबर अक्टूबर में क्या करते हैं हम हार्वेस्टिंग करते हैं खरीफ क्रॉप की। अगर हम रबी Crops की बात करें, देखो क्रॉप प्रोडक्शन जो मैनेजमेंट वाला जो आपका लेक्चर था उसमें अप्रैल और मई लिखा है यहाँ पे, उसको करेक्ट कर लीजिएगा, आपका मार्च और अप्रैल मंथ होगा। ठीक है, रबी Crops की कटाई कब करते हैं, मार्च और अप्रैल मंथ में करते हैं। ठीक है, जेड सीजन की बात करें तो जेड सीजन में हम क्या करते हैं, जून और जुलाई मंथ में क्या करेंगे, इसकी कटाई करेंगे, हार्वेस्टिंग करेंगे। क्लियर है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे सीजन की बात करेंगे। अगर हम सीजन की बात करें तो आपकी खरीफ क्रॉप है, इसको मानसून मानसून सीजन यानी कि बरसात के मौसम में ग्रो करते हैं खरीफ क्रॉप्स को, क्लियर है। रबी क्रॉप्स को हम विंटर यानी कि सर्दियों के दिनों में क्या करते हैं, ग्रोइंग करते हैं, कल्टीवेशन करते हैं। अगर हम जेड सीजन की बात करें तो ये हम समर सीजन में करते हैं, गर्मियों के, जब भरपूर गर्मी आती है, मार्च अप्रैल में क्या आती है आपकी जोर शोर से गर्मियां आती हैं, तो उन जोर शोर वाली गर्मियों में क्या करते हैं हम, जेड सीजन जो क्रॉप्स होती है उनको हम कल्टीवेट करते हैं, उनकी हम क्या करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं। Is it clear, yes और नो? नेक्स्ट हम एग्जांपल्स हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि एग्जांपल्स से ही क्वेश्चन मैक्सिमम बारी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए एग्जांपल्स तो आपको अच्छे से याद होने ही चाहिए। इसके लिए आप क्या कर सकते हो, शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक्स भी बना सकते हो एग्जांपल को लर्न करने के लिए, ठीक है, ताकि आपको एग्जाम्पल वैसे ही अगर आप एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से होंगे तो आपको थोड़ा सा अंदाजा होगा कि बरसात में कौन सी फसलें लगाई जाती है, ठीक है, सर्दियों में कौन सी लगाई जाती है, गर्मियों में कौन सी क्रॉप्स लगाई जाती है। अगर आप एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से हो, अगर आप एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से नहीं हो तो आपको लर्न ही करनी पड़ेगी, तो कोई भी आपको नहीं बचा सकता है, ठीक है। देखिए हम एग्जाम्पल्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, हम खरीफ क्रॉप्स की अगर बात करें, खरीफ क्रॉप्स में एग्जाम्पल जाएंगे, स्वर्गम आ जाएगा, एस वाले नाम मैंने पहले लिखे हैं, ठीक है, स्वर्गम हो गया, सीसम हो गया, ठीक है, सस्वेनिया हो गया, सन हम्प हो गया, सोयाबीन हो गया, ठीक है, ये सारे खरीफ क्रॉप के एग्जांपल है। कॉटन हो गया, ठीक, क्लस्टर बीन हो गया, काउ पी हो गया, पिजन पी हो गया, पर्ल मिलेट हो गया, ग्राउंड नट हो गया, ग्रीन ग्राम हो गया, ब्लैक ग्राम हो गया, मेज हो गया, राइस हो गया, पैडी हो गया, ठीक है, राइस जो पैडी है, पैडी से आपका राइस बनता है, ठीक है। ये क्या है, एग्जांपल्स ऑफ खरीफ क्रॉप्स। अगर हम रबी क्रॉप्स की बात करें, रबी क्रॉप्स में बच्चों यहाँ पे जो एग्जांपल्स आपके होंगे कौन कौन से होंगे, ठीक है, लुसर्ने, लेंटिल, लेंसीड, लाही, व्हीट हो गया, वार्ले हो गया, चिकपी हो गया, ओट हो गया, मस्टर्ड हो गया, पोटैटो हो गया, पी हो गया, टोबैको हो गया, शुगर केन हो गया, शुगर बीट हो गया, सेफ्लावर हो गया, ये ठीक है। This all are the examples of rabi crops. Most important है आपका कंपिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से। जेड सीजन की बात करें हम, ठीक है, जेड सीजन की बात करें, देखो तो जेड सीजन आपका होता है, ये आपका कब होता है, रबी और खरीफ सीजन के बीच में अगर आपका टाइम कुछ बच रहा है उस टाइम पे क्या चलता है आपका जेड सीजन चलता है। देख आपने मार्केट में देखा होगा कि मार्केट में आपके बारह महीना सब्जियां मिलती हैं, वो किस लिए मिलती हैं, क्योंकि जेड सीजन में आपकी कल्टीवेट की जाती हैं, ठीक है। अगर हम एग्जांपल की बात करें, ग्रीन ग्राम हो गया, ब्लैक ग्राम हो गया, मेज हो गया, जो मक्की है, मेज सॉरी इसमें जेड सीजन में मेज नहीं है, मेज स्टोवर है, क्या है, मेज स्टोवर, ठीक है, जो कि चारे के लिए हम यूज करते हैं। जो मेज स्टोवर है इसको हम चारे के लिए, पशुओं के लिए यूज करते हैं, तो इसको जेड सीजन में उगाया जाता है, ठीक है। ये मेज खाने वाला मेज नहीं है, इसको हम पशुओं के लिए यूज करते हैं चारे के लिए। मेज स्टोवर, मेज और मेज स्टोवर में डिफरेंस है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। मेज जो आपकी खरीफ में आएगी, लेकिन मेज जो स्टोवर है आपका किसमें आएगा, जेड सीजन में आएगा, ठीक है। स्वर्गम स्टोवर हो गया, ठीक है, स्वर्गम स्टोवर हो गया। और नेक्स्ट बात करें वाटर मिलन की बात करें, मस्क मिलन आपका है, कुकुम्बर है, ठीक है, फॉडर क्रॉप्स जो भी आपकी फॉडर यानी कि जो पशुओं के को चारे के लिए जो क्रॉप्स लगाई जाती है वो हम जेड सीजन में उनकी कल्टीवेशन करते हैं। और वेजिटेबल क्रॉप्स होगी, ठीक है, सब्जियां जो आपकी होती हैं उनको हम अक्सर क्या करते हैं, जेड सीजन में कल्टीवेट करते हैं, ठीक है, जेड सीजन में कल्टीवेट करते हैं। तो हमने क्या किया, फर्स्ट जो classification है, हमने बिल्कुल क्रॉप को क्लासीफाई किया सीजन के बेसिस पे कि हम क्या कर सकते हैं, Crops को डिफरेंट डिफरेंट सीजन पे ग्रो कर सकते हैं। उसके एग्जांपल्स हमने पढ़े, थोड़े से हमने डिफरेंस इसके पढ़े, तो ये सारे क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और एक यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि वाटर रिक्वायरमेंट कहाँ पे ज्यादा होती है, तो खरीफ Crops जो है यहाँ पे वाटर की रिक्वायरमेंट ज्यादा होती है, रबी में थोड़ी कम होती है, ठीक है, तो यहाँ पे और भी कम होती है जेड सीजन में, क्लियर है। तो सबसे ज्यादा आपकी यहाँ पे होती है, उससे कम यहाँ पे, इससे कम जेड सीजन पे होती है तो वाटर की रिक्वायरमेंट्स, पानी की रिक्वायरमेंट्स। चलिए नेक्स्ट हम मूव होते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, नेक्स्ट आपका सेकंड टाइप है इकोनॉमिक classification, यानी कि classification on the basis of economical. देखिए इसके बेसिस पे भी Crops को डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से है, ठीक है। देखो बच्चों यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, सीरियल Crops की। पहले कौन सी सीरियल Crops हैं जो अनाज वाली हैं। देखो सीरियल Crops में सिंपल सा आपको याद रखना है कि जो सीरियल Crops है इसमें कार्बोहाइड्रेट्स क्या होता है आपका ज्यादा होता है। कार्बोहाइड्रेट्स की क्वांटिटी, मात्रा क्या होती है आपकी सीरियल Crops में ज्यादा होती है, ठीक है। आपने सीरियल Crops खाई होगी कौन सी, जैसे व्हीट है, ठीक है, व्हीट है, पैडी है, पैडी से आपको क्या मिलते हैं, राइस मिलते हैं, चावल मिलते हैं, उसमें क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स ज्यादा होते हैं। व्हीट जो गेहूं है, गेहूं का आटा बनता है, आप चपाती खाते हो घरों में, ठीक है, चपाती खाते हो तो उसमें क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स ज्यादा होते हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मेज है, इसमें क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स ज्यादा होता है, जिससे आपको एनर्जी मिलती है। कार्बोहाइड्रेट क्या करता है, हमारी बॉडी में एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है, जिससे हमें भूख नहीं लगती है ज्यादा देर तक। अगर हम आ, आ, मक्की की रोटी खाते हैं, हम चावल खाते हैं या फिर व्हीट खाते हैं, इसमें कार्बोहाइड्रेट्स ज्यादा होता है, क्लियर है। स्वर्गम की बात करें, ठीक है, पर्ल मिलेट आपको गया, एग्जांपल्स तो आपको सारे लर्न करने पड़ेंगे, इसका कोई भी तरीका नहीं है और क्वेश्चन कहीं से भी घूम सकता है, ठीक है। और कोडो मिलेट हो गया, ठीक है, लिटिल मिलेट हो गया, ठीक है, फिंगर मिलेट हो गया, ठीक है, इटालियन मिलेट हो गया, फॉक्सटेल मिलेट हो गया, ओट हो गया, बैनयार्ड ग्रास हो गया, जो घास है आपका बैनयार्ड घास का नाम, क्लियर है। ये सारे क्या है आपके सीरियल Crops के एग्जाम्पल है जिससे अनाज मिलता है। ये सारे एग्जाम्पल्स ये आपको माइंड में बिल्कुल बिठा देने हैं। इसका तरीका एक ही है कि आपको डेली रिवीजन करना पड़ेगा, जो मैं कहता आता हूं हर बार, हर सेशन में कहता हूं कि रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी सिलेक्शन के लिए। आपको सिलेक्शन चाहिए, आपको रिवीजन बार बार करना पड़ेगा, बार बार पढ़ते जाओगे, नोट्स बना नोट्स आपने बनाए होंगे तो आपको चीजें याद रहेगी, क्लियर है। अभी Agronomy कम से कम हमारे 50 लेक्चर्स जाएंगे अप्रॉक्स, जो मुझे लगता है पचास लेक्चर्स अभी हमारे Agronomy की कवर होंगे। अभी तो हम 11 पे लगे हैं, 40 45 लेक्चर्स हमारे Agronomy के होंगे। बहुत ही आपका वाइड सिलेबस Agronomy का है, ठीक है, तो घबराना नहीं है आपको, आपको डेली के डेली पढ़ते जाना है। नेक्स्ट आपकी पल्सेस क्रॉप क्या है, पल्सेस क्रॉप। देखो पल्सेस में क्या होता है कि प्रोटीन सबसे ज्यादा होती है, प्रोटीन की मात्रा क्या होती है पल्सेस में आपकी ज्यादा होती है। देखो इसके एग्जांपल्स क्या हैं, एग्जांपल्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। चिकपी हो गया, पी मटर, मटर जो हो गया, ग्रीन ग्राम हो गया।
ब्लैक ग्राम जो हो गया, lentil, kidney bean, kidney bean इसको फ्रेंच बीन भी बोलते हैं, जो राजमा है, राजमा, ठीक है, कॉपी हो गया, क्लस्टर बीन हो गया, मॉथ बीन हो गया, ठीक है। These all are the examples of pulses crops. Pulses crops के ये सारे सारे क्या है, एग्जांपल्स हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे किसकी, ऑयल सीड Crops की। देखो कुछ Crops ऐसी हैं जिसका जो बीज है, जो सीड है, उससे क्या बनाते हैं हम, ऑयल बनाते हैं, तेल बनाते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, रिच इन फैट, इसमें क्या होता है, फैट आपका ज्यादा होता है। ऑयल सीड Crops में क्या होता है, आपका फैट ज्यादा होता है, क्लियर है, फैट क्या होता है, ज्यादा होता है, ठीक है। एग्जाम्पल्स क्या है इसके, सोयाबीन है, ग्राउंड नट है, ठीक है। सोयाबीन का आपने देखा होगा, ऑयल देखा होगा, ग्राउंड नट जो आपकी मूंगफलियां हैं उसका क्या बनता है, ऑयल बनता है। मस्टर्ड, सरसों का तेल, ठीक है, सीसम, सनफ्लावर ऑयल, ठीक है, सैफ्लावर हो गया, और आपका क्या हो गया, आपका लिनसीड हो गया, क्लियर है, लिनसीड हो गया। नेक्स्ट आपका क्या है, कैनोला है, ठीक है। कैनोला के बाद क्या है, जेटरोफा है, नाइगर है, नाइगर क्या है, ग्रास है, ये घास है, ठीक है। कैस्टर हो गया आपका, कैस्टर हो गया। ये सारे क्या है, oil seed crops. These all are the examples of oil seed crops. These all examples are most important for your competitive point of view. Clear है। देखो स्टूडेंट रविंदर जी, आपका जो डाउट्स हैं, जब डाउट्स आपका ICAR का टॉपिक आता है, ठीक है, ICAR के ऊपर मैं जब लाइव आता हूं तो उस टाइम पे क्लियर किया जाएगा, ठीक है। अभी क्लास चली हुई, क्लास में कोई भी डाउट्स अदर तरह का कोई भी डाउट्स आपका क्लियर नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ आपका क्लास से रिलेटेड किसी का कोई डाउट है तो वही क्लियर किए जाएंगे। चलिए हम किसकी बात करेंगे, हम नेक्स्ट यहाँ पे बात करना चाहेंगे, चलिए हम नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे ऑयल Crops की। किसकी बात करेंगे, ऑयल Crops की, ठीक है। इसके एग्जाम्पल क्या क्या हैं, कोकोनट है, ऑयल पाम, ऑयल पाम है, ओलिव है, आलमंड है। इसमें हम क्या करते हैं, देखो ऑयल सीड Crops और ऑयल Crops दोनों में डिफरेंस है। ऑयल सीड क्रॉप वहां पे सीड लगा हुआ, वहां पे सीड का यूज करेंगे ऑयल को बनाने के लिए, लेकिन जो ऑयल Crops है यहाँ पे हम इसका सीड का यूज नहीं करेंगे, क्लियर है। कोकोनट, ऑयल पाम हो गया, ओलिव हो गया, आलमंड हो गया, दोनों में डिफरेंस है, कंफ्यूज मत हो जाना। किसी भी तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, ऑप्शन में ये भी हो सकता है, आपसे पूछेगा वहां पे example of oil seed crops, आप कोकोनट भी होगा, ठीक है, वहां पे मस्टर्ड भी होगा, वहां पे दो ऑप्शन होंगे, कोकोनट होगा, मस्टर्ड भी होगा, ठीक है। और दोनों आपके मन में लगेगा कि यार ये दोनों है, और नीचे लिखा होगा बोथ ए एंड बी, ये भी ऑप्शन होगा। आप क्या करोगे कि दोनों एग्जांपल्स तो सर ने बताए थे हमें ऑयल Crops हैं, और आपने बोथ ए और बी कर दिया, होगा गलत हो गया। वहां भी पूछा था oil seed crops, oil seed में क्या आएगा आपका, मस्टर्ड आएगा, क्लियर है। अगर नेक्स्ट हम बात करें किसकी बात करेंगे, शुगर Crops की बात करेंगे। शुगर Crops के एग्जांपल्स क्या हैं, शुगर केन है, शुगर बीट है, शुगर पाम है, sweet variety of sorghum, sorghum की जो स्वीट वैरायटी, मीठी वैरायटी, ठीक है। शुगर Crops का मतलब क्या है कि जिससे हमें मीठा मिलता है, शुगर, क्लियर है, शुगर चीनी, क्लियर है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे फाइबर Crops की। किसकी बात करेंगे? फाइबर Crops की। फाइबर Crops की इसके एग्जांपल क्या है? कॉटन है, ठीक है, नेफ है, लिनसीड है, जूट है, मास्ता जिसको बोलते हैं कोकोनट हो गया, सनहम्प हो गया और सस्वेनिया हो गया। ये एग्जांपल्स हैं, these all are the examples of fibre crops. Next हम बात करेंगे फोडर Crops की बात करेंगे, जिसको हम क्या बोलते हैं? फोरेज Crops भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फोरेज Crops भी कहा जाता है, फोरेज Crops भी कहा जाता है, फोरेज Crops भी कहा जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, आज के एग्जांपल्स हैं आपके लुसर्ने है, बरसीम हो गया, ओट हो गया, नेपियर ग्रास हो गया, स्वर्गम हो गया, अंजन ग्रास हो गया, मेज हो गया, ठीक है, मेज सॉरी मेज नहीं, मेज स्टोवर जो चारा है, मेज स्टोवर, और जितनी भी ऑल ग्रासेस, जितने भी घास हैं वो सारे किसमें आएंगे? फोडर Crops में आएंगे, फोरेज Crops में आएंगे। आप किसमें आएंगे? फोडर Crops में आएंगे, फोरेज Crops में आएंगे। क्लियर है? नेक्स्ट आपकी कौन सी स्पीसीज Crops, क्या है? स्पीसीज Crops. नेक्स्ट क्या आपकी स्पीसीज Crops, क्या है आपकी स्पीसीज Crops. अगर हम स्पीसीज Crops की बात करें इसके एग्जांपल्स क्या क्या होंगे? ब्लैक पेपर हो गया, जिसको हम किंग ऑफ स्पीसीज कहा जाता है। ये क्या है? राजा है स्पीसीज का, ब्लैक पेपर क्या है? राजा है, ठीक है। Cardamom, clove, fennel, celery, cumin, ठीक है, फेनुग्रीक हो गया, कोरिएंडर हो गया, टर्न टर्मरिक हो गया और सिनामोन हो गया। ये क्या है एग्जांपल्स आपके स्पीसीज Crops के हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे कलर Crops की बात करेंगे। जो कलर Crops हैं इसके एग्जांपल्स है इंडिगो हो गया, सेफ्लावर हो गया, ठीक है। Colour is obtained by flower, जो ये कलर Crops हैं, ठीक है, इससे क्या किया जाता है? कलर लिया निकाला जाता है, ठीक है। इसके जो फ्लावर्स होते हैं, इसके जो फूल होते हैं, इनके फूल से कलर्स का कलर हम निकालते हैं डिफरेंट डिफरेंट यूज के लिए, ठीक है, कलर के यूज के लिए, ठीक है, हम हमारी कलर Crops आ जाएंगी। नेक्स्ट आपके मेडिसिनल Crops, यानी कि मेडिसिन क्रॉप, जिससे हमें दवाइयां मिलती है, मेडिसिन मिलती है। एग्जाम्पल है अश्वगंधा, हमने पढ़ा है पहले लेक्चर में। आपको तुलसी हो गया, सफेद मुसली हो गया, सर्पगंधा हो गया, इसबगोल हो गया, गूगल हो गया। इसमें कि आपके गूगल में गूगल लिपिड्स होता है, ठीक है, तो जो आपका केमिकल कंटेंट होता है जो कि क्योर करता है आपका, क्या क्योर करेगा, मैंने आपको बताया है पहले लेक्चर में डिस्कस हम कर चुके हैं, शायद से दूसरे या तीसरे सॉरी सिक्स्थ या सेवन्थ लेक्चर में डिस्कस किया है हमने ये। नेक्स्ट आपका स्टिमुलेंट्स, ठीक है, इसके एग्जांपल्स क्या हैं?
धतेरा है, टी है, टोबैको है, ओपियम है, ठीक है। ये सारे स्टिमुलेंट्स हैं जो कि स्टिमुलेंट्स का आपका काम करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे थर्ड classification क्या है आपकी, वो है classification on the basis of life cycle. अब लाइफ साइकिल के बेसिस पे हम क्या करते हैं, Crops को क्लासीफाई करते हैं। इसके बेसिस पे, लाइफ साइकिल के बेसिस पे क्या करेंगे हम, Crops को क्लासीफाई करेंगे। अब देखिए अगर हम लाइफ साइकिल की बात करें, कुछ Crops क्या होती है आपकी, एनुअल Crops होती है, कुछ आपकी बाइनियल होती है, कुछ आपकी पेरिनियल Crops होती हैं। अब एनुअल Crops क्या होती हैं, जिनका जो आपका लाइफ साइकिल होता है आपका एक साल का होता है, विद इन वन ईयर। अगर हम बाइनियल की बात करें विद इन टू ईयर्स, अगर हम पेरिनियल की बात करें दो और दो से ज्यादा साल का जिनका लाइफ साइकिल होता है Crops का, वो क्या आएंगे आपकी पेरिनियल के एग्जाम्पल्स आएंगे, ठीक है। मैंने बता दिया within one year annual crops examples हैं, व्हीट है, पैडी है, ग्राम, इनका लाइफ साइकिल एक साल में खत्म हो जाता है, ठीक है। इनका जीवन पूरा का पूरा जीवन एक साल के अंदर खत्म हो जाएगा, वो होता है आपका लाइफ साइकिल, क्लियर है। यानी कि जब ये ग्रो करेंगे और इनकी डेथ तक, मतलब ग्रोइंग और डेथ एक साल के अंदर में इनकी हो जाएगी। ये बाइनियल Crops जो आपकी विद इन टू ईयर्स, दो साल लगाएगी, जैसे ऑनियन आपका है, शुगर बीट हो गया, कैरेट हो गया, कैबेज हो गया, ये आपका दो साल का समय लेती है, ठीक है। अगर हम पेरिनियल की बात करें टू और मोर देन टू ईयर्स, ठीक है, दो साल या फिर दो दो सालों से ज्यादा टाइम ये लेती है आपकी लाइफ साइकिल में। इसके एग्जाम्पल लूसरने हो गया, रेड ग्राम हो गया, शुगर केन, देसी नेपियर ग्रास, ये नेपियर ग्रास, और फ्रूट Crops आपकी होगी और कॉटन आपकी होगी, आपकी दो और दो से ज्यादा साल आपकी लेती है। लाइफ साइकिल इनकी क्या होती है, दो साल से ज्यादा होती है। सिमरन, हाँ बहुत ज्यादा चीजें लर्न करने के लिए है, अभी तक तो कुछ भी नहीं है, अभी तो कुछ भी नहीं है, अभी तो मत ही बोलो कि लर्न करने को है, अभी तो हम Crops पढ़ेंगे, Agronomy के अंदर Crops पढ़ेंगे, उसमें इतना ज्यादा डाटा याद करने को है। फिर हम हॉर्टिकल्चर की Crops पढ़ेंगे, ठीक है, उसमें बहुत डाटा लर्न करने को है। फिर हम प्लांट पैथोलॉजी में सभी Crops की बीमारियों के बारे में पढ़ेंगे कि कौन कौन सी क्रॉप पे कौन कौन सी बीमारियां लगती है, उनको कैसे रोका जाएगा, ठीक है, सारा कुछ बहुत डाटा याद करने को, ठीक है। आप घबराना नहीं है, हो जाता है, बट आपको रिवाइज करना पड़ता है। बस एक ही तरीका मैंने बताया, इसका एक ही सोल्यूशन है, बार बार पढ़ो, जितनी बार पढ़ोगे उतनी ज्यादा दिमाग में याद रहेगा। इसके लिए चार्ट बनाओ, ठीक है, बनाना पड़ेगा, करना पड़ेगा, बट हो जाता है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे, ये तो होगी हमारी on the basis of life cycle. Next जो है आपकी वो है on the basis of photosynthesis. Photosynthesis, प्रकाश संश्लेषण के बेसिस पे हम क्या करेंगे, Crops को क्लासीफाई करेंगे, प्रकाश संश्लेषण, ठीक है, फोटोसिंथेसिस, जिससे क्या करता है प्लांट, फूड बनाता है, फूड बनाता है। और इसके कंपोनेंट्स क्या क्या है आपके फोटोसिंथेसिस के, सनलाइट है, कार्बन डाइऑक्साइड है आपका, ठीक है, आपकी ऑक्सीजन है, ठीक है, ये क्या है कंपोनेंट्स आपके किसके, फोटोसिंथेसिस के।
अब हम बात करेंगे किसकी, फोटोसिंथेसिस के बेसिस पे प्लांट्स को जो क्लासीफाई किया है, तीन तरह के प्लांट्स हमारे होते हैं, ठीक है, तीन तरह के प्लांट्स। डिटेल में बायोलॉजी के अंदर पढ़ोगे और डिटेल में हम आगे प्लांट फिजियोलॉजी जब हम मैं आपको पढ़ाऊंगा तो प्लांट फिजियोलॉजी में पूरा ये कंप्लीट करवाऊंगा, बट यहाँ से हम थोड़ा सा जो चीजें हमें सिर्फ classification पढ़नी है उस पर ध्यान देंगे, बाकी C three C four plants के ऊपर हम डिटेल में आगे जाके पढ़ने वाले हैं, क्लियर है। बाकी बायोलॉजी में भी आप पढ़ोगे ही पढ़ोगे। अगर हम सी थ्री प्लांट्स की बात करें, देखो आपके फोटोसिंथेसिस के बेस पे तीन तरह से क्लासीफाई किया है, सी थ्री प्लांट है, सी फोर प्लांट्स है आपके, कुछ आपके कैम प्लांट्स होते हैं, ठीक है। C three plants, C four plants और कैम प्लांट्स। देखो जो आपके सी थ्री प्लांट्स होते हैं आपके कैल्विन साइकिल में इनका यूज किया जाता है, किसमें, कैल्विन साइकिल में इसका यूज किया जाता है, आपको यहाँ पे याद रखना है। और याद रखना सी थ्री प्लांट्स जो आपके होते हैं ये कैसे होते हैं, आपके टेम्परेट प्लांट्स होते हैं। कैसे होते हैं, टेम्परेट, टेम्परेट प्लांट्स, इसको लिख लो जाके। ये कैसे होते हैं आपके टेम्परेट प्लांट्स होते हैं। सी थ्री प्लांट्स कैसे होते हैं, टेम्परेट प्लांट्स होते हैं, यानी कि लो टेम्परेचर पे इनकी कल्टीवेशन की जाती है। ग्रो किसमें की जाती है, लो टेम्परेचर पे, लो टेम्परेचर पे इनको ग्रो किया जाता है, ठीक है। लो टेम्परेचर पे इनको क्या किया जाता है, ग्रो किया जाता है। सी थ्री जो प्लांट्स होते हैं आपके, इसमें सी थ्री पाथ भी आपका चलता है, ठीक है। और ये जो आपकी क्रेंस एनाटॉमी होती है, क्रेंस एनाटॉमी को ये शो नहीं करते हैं सी थ्री प्लांट्स, ये आपको याद रखना है। और जो 95% जो ट्रीज और श्रब्स आपके होते हैं आपके क्या होते हैं, सी थ्री प्लांट्स ही होते हैं, ठीक है। 95% of trees and shrubs are C three plants, ठीक है। 95% जो पौधे होते हैं, पेड़ होते हैं, ठीक है, और आपके श्रब्स होते हैं वो क्या होते हैं आपके सी थ्री प्लांट्स ही होते हैं। क्या होते हैं, सी थ्री प्लांट्स आपके होते हैं, क्लियर है, आपके सी थ्री प्लांट्स ही होते हैं। इसके एग्जांपल्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो यहाँ पे एग्जांपल्स आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। जो एग्जांपल्स आप किसके हैं वो आपके वीट है, पैडी है, ओट्स है, सनफ्लावर है, बार्ले है, स्पाइनच है, सोयाबीन है, राय है, टोबैको है, शुगर बीट्स है, कॉटन है, पीनट है, बथुआ है। बथुआ क्या है आपका, बीड है। क्या है बथुआ, क्या है, बीड है आपका। ये क्या है, एग्जांपल्स हैं इसके, ठीक है, सी थ्री प्लांट्स। अगर हम सी फोर प्लांट्स की बात करें, ठीक है, इसमें कौन सी साइकिल चलती है आपकी, हैच एंड स्लैक साइकिल चलती है, ठीक है। इसमें फोर कार्बन जो आपके प्रेजेंट होते हैं और यहाँ पर क्रेंस एनाटॉमी शो करता है। क्या करता है, क्रेंस एनाटॉमी शो करता है, ठीक है। जो इसकी लीव्स होती है, पत्ते होते हैं सी फोर प्लांट्स के, वो क्रेंस एनाटॉमी क्या करते हैं, शो करते हैं, ठीक है। और जो अर्थ में आपके फाइव परसेंट जो प्लांट्स होते हैं कैसे होते हैं आपके, वो सी फोर प्लांट्स होते हैं। Five percent plants on the earth, plants on the earth are.
C four plants, ठीक है। पांच परसेंट प्लांट जो अर्थ पे होते हैं आपके क्या होते हैं, वो सी फोर प्लांट आपके होते हैं। बाकी हम डिटेल में देखो आगे जाके पढ़ेंगे, जब हम प्लांट फिजियोलॉजी पढ़ने वाले हैं तो आगे हम डिटेल में इनके बारे में पढ़ेंगे। क्लियर है। इसके एग्जांपल्स क्या क्या है, मेज है सी फोर प्लांट का, स्वर्गम है, शुगर केन है, ठीक है, चिनोपोडियम है आपका, यूफोरबिया है, पर्ल मिलेट आपका हो गया, ठीक है, और एमरेंथस हो गया आपका, ये बीड आपका एमरेंथस, ये क्या है आपके सी फोर प्लांट के क्या हैं आपके एग्जांपल्स हैं, एग्जांपल्स हैं। नेक्स्ट हम बात करें कैम, कैम कुछ आपके कैम प्लांट्स होते हैं। फुल फॉर्म क्या है, CAM stands for crassulacean acid metabolism, ठीक है। ये क्या होते हैं, डिजर्ट प्लांट आपके होते हैं। इसके एग्जांपल्स क्या हैं, पाइनएप्पल हो गया, कैक्टस हो गया, सिसल हो गया, जेड प्लांट हो गया, ऑर्चिड्स हो गया, स्नेक प्लांट हो गया, ओपोंशिया हो गया। ये सारे क्या आपके कैम प्लांट्स के एग्जाम्पल है, ठीक है। तो जो कैम प्लांट्स आपके होते हैं इसमें क्या होता है, आपका जो पानी होता है, वाटर होता है आपका, बहुत ही कम इसमें मिलता है, ठीक है, बहुत ही कम मिलता है। और जो कैम प्लांट्स आपके होते हैं ये आपके डे टाइम पे क्या होते हैं आपके, इनके जो स्टोमेटा होते हैं आपके डे टाइम पे क्लोज रहते हैं। Stomata of CAM plants are closed in day time. दिन के समय पे इसके जो स्टोमेटा होते हैं आपके क्या रहते हैं, क्लोज रहते हैं। तो क्वेश्चन ये होगा कि यहाँ पे जो फोटोसिंथेसिस होगी कैसे हो पाएगी, क्योंकि फोटोसिंथेसिस भी क्या है आपकी इंपॉर्टेंट है, ये फोटोसिंथेसिस भी करेगा और फोटोसिंथेसिस के लिए क्या है, CO2 का होना बहुत जरूरी है। CO2 तभी प्लांट को मिलेगी अगर क्या होंगे, स्टोमेटा उसके क्या होंगे, ओपन होंगे। तो ये क्या करता है आपका, स्टोर करता है, स्टोमे सॉरी स्टोर करता है किसको, कार्बन डाइऑक्साइड को। CO2 क्या करता है, स्टोर करता है, ठीक है। तो CO2 क्या करता है, स्टोर करता है। तो इसमें क्या होता है, जो स्टोमेटा होते हैं, stomata are open during the night time, ठीक है। नाइट टाइम पे क्या रहते हैं, स्टोमेटा आपके ओपन रहते हैं। स्टोमेटा कब ओपन रहते हैं इसके, stomata are open during night time. रात के समय में क्या रहते हैं इसके कैम प्लांट के स्टोमेटा क्या रहते हैं, ओपन रहते हैं, ठीक है। और ये क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को स्टोर करते हैं, ठीक है। तो वहां पे क्या होगा, जब रात के टाइम पे जब ओपन रहेंगे तो CO2 एंटर करेगा अंदर की तरफ, क्या करेगा, CO2 एंटर करेगा रात के समय में, ठीक है। CO2 आपका क्या करेगा, एंटर करेगा रात के समय में, ठीक है। इस चीज का आपको याद रखना है, क्लियर है। इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं आपके, इसके एग्जाम्पल्स आपके हैं पाइनएप्पल हो गया, कैक्टस हो गया, सिसल मैंने बता दिया आपका, ठीक है। ये क्या है, इसके एग्जाम्पल्स हैं आपके।
नेक्स्ट हम बात करेंगे वाटर यूज एफिशिएंसी किसकी ज्यादा होती है आपकी, कैम प्लांट्स की ज्यादा होती है, फिर सी थ्री प्लांट्स आएंगे, फिर सी सी फोर प्लांट आएंगे, फिर आपके सी थ्री प्लांट्स आएंगे। ये ऑर्डर आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और water requirement C three plant को ज्यादा होती है, उससे कम आपकी सी फोर प्लांट को होती है, फिर आपकी कैम प्लांट्स को होती है। ये वाटर रिक्वायर्ड जिसके लिए आपका ज्यादा सी थ्री के लिए ज्यादा होगा, सी फोर के लिए उससे कम, कैम के लिए उससे कम होगा। क्लियर है, ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। चलिए, on the basis of special use, बाकी देखो जो C three C four plants है, जो कैम प्लांट्स, इसके बारे में पूरा एक लेक्चर होगा जिसमें हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है, हम डिटेल में पढ़ेंगे प्लांट फिजियोलॉजी में और बायोलॉजी के अंदर भी पढ़ेंगे आप। जब आपकी बायोलॉजी में प्लांट फिजियोलॉजी चलेगी, मेरा आप सभी से यही अनुरोध है कि अच्छे से पढ़िएगा, प्लांट फिजियोलॉजी बहुत अच्छे से पढ़िएगा, क्योंकि एग्रीकल्चर के अंदर भी है आपकी, एग्रीकल्चर में भी है, आपको पढ़नी पड़ेगी अच्छे से। क्लियर है। देखो classification on the basis of special use, कुछ जो Crops है उनका हम स्पेशली यूज करते हैं, ठीक है, उसके बेसिस पे हमने क्या किया है, क्लासीफाई किया Crops को। पहली आपकी कैश क्रॉप, मैंने पहले आपको बता दिया, कैश मनी पैसा, ठीक है। All the crops which can sold into market, जितनी भी Crops है हम क्या करते हैं उनको मार्केट में बेच बेचने चले जाते हैं, मार्केट में बेचते हैं। Performing any post harvest activity without performing, जिसमें हम पोस्ट हार्वेस्टिंग एक्टिविटी कुछ भी नहीं करते हैं। इसके एग्जांपल्स क्या क्या हैं, पोटैटो है, कॉटन है, टोबैको है, टी है, कॉफी है, रबर है, फ्रूट है, वेजिटेबल्स है, शुगर केन, ग्राउंड नट, ठीक है। Farmers are not interested to store these crops, ये जो Crops है इनको स्टोर करने के लिए फार्मर्स क्या रहता है, इंटरेस्ट नहीं रखता है, वो क्या करता है मार्केट में जाता है, उनको बेच देता है। क्लियर है। अगर मार्केट में सेलिंग पर्पज से कोई फार्मर क्या कर रहा है, प्रोडक्शन कर रहा है, कल्टीवेशन कर रहा है Crops की, तो उसको क्या बोलेंगे हम, कैश Crops कहलाएगी। नेक्स्ट आपकी कैच क्रॉप क्या है, कैच क्रॉप। अगर हम कैच क्रॉप की बात करें तो कैच क्रॉप में आपको याद रखना है a short duration crop, a short duration crop grown between two main crops. If देखिए जो क्रॉप होगी आपकी उसकी जो ड्यूरेशन होगी वो क्या होगी, शॉर्ट, कम होगी, ठीक है। और grown between two main two main crops, ये ग्रो की जाएगी दो मेन क्रॉप के बीच में ग्रो की जाएगी। If main crop has failed, अगर आपकी मेन क्रॉप फेल की जाती है तो कम से ये क्या करेगा, कैच कर ली। कैच क्या कर, कैच का मतलब क्या है यहाँ पे, कैच का मतलब ये है कि फॉर एग्जाम्पल के लिए किसी फार्मर ने क्या किया, वो एक ही क्रॉप को लगा रहा है राइस को, पूरी फील्ड में राइस लगा ली। हुआ क्या, राइस में एकदम से बीमारी आ गई, सारी राइस क्या होगी, खत्म होगी, उसको क्या हो गया, नुकसान हो गया, ठीक है, क्या हो गया, नुकसान हो गया। तो वैसे में क्या करना पड़ता है, वैसे में जो फार्मर्स क्या करता है कि वो क्या करता है, अगर बाय चांस एक क्रॉप का एक क्रॉप उसने लगाई, ठीक है, चाहे वो खराब हो जाए या फिर उसको मार्केट वैल्यू नहीं मिल पाए, मार्केट में उसको उस क्रॉप का प्राइस अच्छा ना मिल पाए, ठीक है, तो वो क्या करता है कि मैं क्या करता हूँ, मैं दूसरी क्रॉप भी लगा के रखता हूँ इसके साथ में, ताकि मुझे क्या हो, अगर एक क्रॉप में मुझे नुकसान हुआ या फिर मार्केट में मुझे प्राइस कम मिला तो कम से कम दूसरी क्रॉप से क्या होगा, मुझे जो प्राइस है ज़्यादा मिल सकता है, ठीक है। तो इसलिए क्या करता है फार्मर, क्या करता है आपका, तो या बीच में कोई और क्रॉप लगाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, कैच क्रॉप बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कैच क्रॉप। जैसे आपका एग्जांपल इसकी क्या आपके रेपसीड हो गया, ग्रीन ग्राम हो गया, ब्लैक ग्राम हो गया, ठीक है, ये क्या एग्जांपल्स है आपके कैच Crops के, क्लियर है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, नेक्स्ट है कवर क्रॉप। कवर Crops, अगर कवर Crops की बात करें, the crop which help to check soil erosion, ठीक है, ऐसी Crops जो क्या करती हैं आपकी सॉइल इरोजन, जो मिट्टी का, जो मिट्टी जो आपकी बहती है ना, बहती हुई मिट्टी, बहती हुई मिट्टी, बहती मिट्टी जो आपकी है, the cover which helps to check soil erosion, ऐसी Crops जो क्या करती हैं सॉइल इरोजन को चेक करती हैं, उनको क्या बोलते हैं, कवर Crops कहा जाता है। क्या कहा जाता है, कवर Crops कहा जाता है। इसके एग्जांपल्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। आ, आपका ग्रीन ग्राम हो गया, ब्लैक ग्राम हो गया, कॉपी हो गया, सोयाबीन हो गया, ग्राउंडनट हो गया, ऑल ग्रासेस, जितनी भी ग्रासेस हैं। यानी कि कवर Crops का मतलब यह है जो आपकी जमीन है ना, जमीन जो मिट्टी है, ठीक है, उसको आ, उसको ढक के रखना, किसके द्वारा, वेजिटेशन के द्वारा या फिर किसी Crops के द्वारा। अगर वो हमारी मिट्टी क्या हो रही है, ढक रही है, कवर हो रही है, क्यों हम उसको कवर कर रहे हैं, ताकि उसमें इरोजन ना हो पाए, मिट्टी बह के ना जाए। जैसे आपकी इरोजन कैसे होता है आपका, वाटर के द्वारा होता है, पानी के द्वारा होता है, या फिर आपका विंड के द्वारा होता है, हवा के द्वारा होता है। जैसे आपने रेगिस्तान में देखा होगा, ठीक है, रेगिस्तान जो है राजस्थान वाली जो जगह है वहां पे रेगिस्तान है, यहाँ पे रेत आपकी होती है, वहां पे क्या होता है, हवाएं चलती हैं, हवाओं के चलने से क्या होता है, मिट्टी एक जगह से जाके दूसरी जगह चली जाती है, इरोजन होता है। तो वैसे में क्या होता है, न्यूट्रिशन मिट्टी में कम हो जाते हैं अगर सॉइल इरोजन होता है, तो वहां पे क्या किया जाता है, कवर Crops लगाई जाती है ताकि जो मिट्टी का जो इरोजन ना हो पाए। तो उसके एग्जांपल क्या है, ग्रीन ग्राम हो गया, ब्लैक ग्राम हो गया, कॉपी हो गया, सोयाबीन हो गया, ग्राउंडनट हो गया, जितने भी ग्रासेस हैं ये क्या करते हैं, मिट्टी को पकड़ के रखते हैं, इरोजन नहीं करने देते हैं। नेक्स्ट आपकी क्या है, इरोजन परमिटिंग Crops, जो इरोजन को परमिट करती है, ठीक है। इसके एग्जांपल क्या क्या है, मेज हो गया, कॉटन हो गया, टोबैको हो गया, ठीक है, कैस्टर हो गया, रेड ग्राम हो गया, सोरगम हो गया और पर्ल मिलेट हो गया। ये सारे जो एग्जांपल्स हैं ये आपके इरोजन परमिट परमिटिंग Crops के हैं, जो कि परमिट करती हैं इरोजन को, क्लियर है, ये इरोजन को होने देती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, नेक्स्ट हम बात करेंगे ट्रैप Crops की, डीके Crops जिनको हम कहते हैं ट्रैप, ट्रैप और डीके Crops. अब कुछ Crops आपकी कैसे होती हैं, ठीक है, वो अटैक करती हैं मेन क्रॉप में कोई इंसेक्ट आपका डैमेज कर रहा हो। फॉर एग्जाम्पल के लिए मेन क्रॉप आपने क्या लगाई, आपने राइस लगा ली, व्हीट लगा ली या फिर मेज लगाई आपने, ठीक है। उसके बीच में कोई आपने ऐसी क्रॉप लगाई ताकि वो क्या करें, अटैक कर ले, किसके लिए, जो इंसेक्ट्स उस क्रॉप को हार्म कर रहे हैं। राइस में कोई भी इंसेक्ट अगर आ रहा है उसको हार्म कर रहा है, तो बीच में कोई ऐसी क्रॉप होगी वो क्या करेगी, उस इंसेक्ट को एकदम से डैमेज कर लेगी, उसको हार्म कर लेगी, उसको खा लेगी, ठीक है। वैसी क्रॉप्स को क्या बोलते हैं हम, ट्रैप क्रॉप बोलते हैं और हम डिके क्रॉप्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये इंसेक्ट्स को अटैक कर लेती हैं, जैसे आप हमने पहले पढ़ा भी था, मैंने बताया भी था आपको, ठीक है। अगर हम ओकरा अराउंड देखो, अगर हम ओकरा लगाते हैं, अगर हम ओकरा जो क्रॉप है, अगर हम ओकरा लगाते हैं कॉटन के साथ में, अगर हम कॉटन के साथ में ओकरा लगाते हैं तो ये क्या करता है, रेड जो बग है, इंसेक्ट है, ठीक है, पेस्ट है, इसको क्या करता है, रेड बग को क्या करता है, ये डैमेज करता है, ठीक है, डैमेज करता है, अटैक करता है, ठीक है। अगर हम रेड ग्राम को लगाते हैं चिकपी के साथ, रेड ग्राम को अगर हम चिकपी के साथ लगाते हैं तो ये करता है हिलिक कोवरेपा को क्या करता है, इसको ये भी पेस्ट है आपका, इंसेक्ट है आपका, इसको क्या करता है, ये अटैक कर लेता है। मस्टर्ड को अगर हम कैबेज के साथ लगाते हैं तो क्या करेगा, डीबीएम यानी कि डायमंड बैक जो आपका मॉथ है, इसको क्या करता है, ये आपका डैमेज करता है, अटैक इसमें कर लेता है। वही हम बात करेंगे marigold in in tomato, tomato में अगर हम मैरीगोल्ड साथ में लगाते हैं टोमेटो के साथ तो क्या करता है, निमेटोड को क्या करता है, ये अटैक करता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स आपके हैं कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से, मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके ये, क्लियर है। Iron Katos, very good morning iron Katos, कैसे हैं भैया आप, आपका स्वागत है क्लास में, आपका स्वागत है क्लास में, ठीक है। मुर्गी क्या जाने अंडे का क्या होगा, लाइफ मिलेगी या तवे में फ्राई होगा। वेरी गुड बिग ब्रो, यार आपकी बहुत जरूरत थी क्लास में बिग ब्रो, पिछले साल आप क्लास में आते थे, शेरो शायरियां बहुत मारते थे, बच्चों का काफी अच्छा मनोरंजन होता जाता था। अच्छा आयरन क्रॉस को बिग ब्रो लाए, अच्छा अच्छा बिग ब्रो वाईएसपी में होंगे, वाईएस परमार यूनिवर्सिटी में होंगे। हम्म और इसके बाद है सॉइल परमिटिंग मींस क्या होता है, मैंने बताया आपको सॉइल परमिटिंग होता है जो आपकी ऐसी क्रॉप्स होंगी जो इरोजन को परमिट यानी कि इरोजन होने देगी, ठीक है, किसी चीज को अनुमति देना, परमिट अनुमति। व्हाट्सएप पे मैसेज किया कि क्लास में आओ, बिग ब्रो वेरी गुड।
बट आर्यन कटोच जी जा चुके हैं अपनी और ही जगह पे, ये वेटनरी फील्ड में जा चुके हैं। आप धन्य हो सर, आप अपना ख्याल रखना, माय बेस्ट विशेस। धन्य आप आप हो, ठीक है, thank you so much. Aryan Katoch, आपको सीट वहां पे भी मिली हुई है सी एस के की पालमपुर में। Your lectures are very beautiful, आज भी हेल्प करते हैं। हाँ वेटनरी में आई थिंक थोड़ा बहुत इसका यूज होगा आर्यन कटोच, थोड़ा बहुत मुझे लगता है Agronomy सब्जेक्ट आपको भी है वहाँ पे, वेटनरी में भी इसका यूज है Agronomy का आपका, आपको हेल्पफुल करेंगे, ठीक है। और उस टाइम पे तो आपका क्रैश कोर्स मैंने पिछली बार लिया था, तो क्रैश कोर्स में एग्रीकल्चर में उतना डिटेल में नहीं पढ़ा पाया क्योंकि बहुत कम समय होता है, उतना एग्रीकल्चर नहीं हो पाता है। कम से कम आपके एग्रीकल्चर के अप्रॉक्स जो लेक्चर्स हैं 120 प्लस लेक्चर्स आपके जाएंगे, 120 टू 150 तक पूरे कोर्स के लेक्चर्स आपके जाएंगे, ठीक है। 120 से 150 के बीच के लेक्चर्स जाएंगे आपके। तो उस टाइम पे मैं अप्रॉक्स आपके 50 लेक्चर भी नहीं ले पाया था पैंतालीस दिन में। तो बट अब हम डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ रहे हैं, इसे classification में डिटेल में यहाँ पे बच्चों को पढ़ा रहा हूँ ताकि क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए, बच्चों को कोई दिक्कत ना हो करने में। एलपीएम, हाँ एलपीएम तो आपका है ही है, बट Agronomy भी आई थिंक आपको कोर्स मिलेगा, आयरन कटोच आपको मिलेगा जरूरी है। अच्छा लगा आप क्लास में आए। हाँ आयरन कटोच आपको फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में बीएससी एग्रीकल्चर में सीट मिल चुकी है, फर्स्ट राउंड में आपने देखी नहीं, चेक ही नहीं किया आपने, बट आपको वेटनरी में मिली है तो क्यों लोगे, कोई बात नहीं, कल कॉल कर लेना, ठीक है। <clears throat> चलिए ये हम बात कर चुके हैं ट्रैप Crops की, डीके Crops की बात कर चुके हैं, ठीक है। किसकी बात की हमने, trap crops and decay crops की बात की। नेक्स्ट आपकी इंडिकेटर Crops, कुछ ऐसी Crops होती हैं जो आपके एक्सप्रेस करते हैं डेफिशिएंसी सिम्टम्स, किसी मेन मेन Crops में करेंगे, क्या करेंगे, किसी मेन मेन किसी खास खास Crops में क्या करेंगे, डेफिशिएंसी सिम्टम्स को क्या करेंगे, ये आपके शो करेंगे, एक्सप्रेस करेंगे। ये हम पहले पढ़ चुके हैं, जरूरत नहीं है पढ़ाने के। एग्जांपल्स क्या है, नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी सबसे पहले किसमें दिखाई देती है, कॉलीफ्लावर और कैबेज में दिखाई देती है, ठीक है। फास्फोरस की डेफिशिएंसी सबसे पहले रेपसीड्स एंड मस्टर्ड में दिखाई देती है। पोटेशियम की डेफिशिएंसी सबसे पहले पोटैटो में दिखाई देती है। कैल्शियम की डेफिशिएंसी कॉलीफ्लावर एंड कैबेज में, और सोडियम की deficiency sugar beet and turnip में, ठीक है। बोरोन की deficiency sunflower and sugar beet में, और फेरस की डेफिशिएंसी पोटैटो में, और मैंगनीज की deficiency sugar beet and oat and potato में आपको दिखाई देती है। ये आपको याद करने पड़ेंगे, क्लियर है।
ये हम पहले पढ़ चुके हैं, मुझे डिटेल में बताने की अब जरूरत नहीं है यहाँ पे, मुझे ऐसा लगता है। बाकी आप लोगों को पता नहीं कैसा लगता है वो आप लोग जानेंगे। नेक्स्ट आपका प्रे और प्रे और स्मूथर Crops. एग्जाम्पल क्या है, बरसीम है, यानी कि some crops suppress the population of weeds. कुछ Crops ऐसी होती है जो सप्रेस करती है किसकी पॉपुलेशन को, बीड्स की। पहले मैं जो क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट वाला जो हमारे लेक्चर्स थे उसमें मैंने आपको खासकर बताया भी था, ठीक है, उसमें मैंने आपको बताया था कि जो बरसीम है, बरसीम क्या करती है, जो अनवांटेड प्लांट्स हमारे Crops के बीच आते हैं तो उनको खत्म कर देती है, मार देती है, क्योंकि इसमें टॉक्सिक सब्सटेंस ये रिलीज करती है। क्या करती है, टॉक्सिक सब्सटेंस रिलीज करती है बरसीम आपकी। सम Crops, आपके सनफ्लावर भी इसका एग्जांपल, इसमें एक और ऐड कर लो, सनफ्लावर, सनफ्लावर इसमें लिखा नहीं है यहाँ पे, सनफ्लावर भी आप इसमें ऐड कर लो। बरसीम एंड सनफ्लावर दोनों आपकी प्रे और स्मूदर Crops हैं, जो कि क्या करती है, सप्रेस करती है पॉपुलेशन किसकी, बीड्स की, ठीक है। बीड्स जो अनवांटेड प्लांट्स है आपके, उसको सप्रेस करती है। क्लियर है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, किसकी बात करना चाहेंगे, हब Crops की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, हब Crops. देखो crops which is provides greater advantage over other crops, ठीक है, ऑन स्पेसिफिक प्लेस। देखो कोई स्पेसिफिक प्लेस होता है, वहां पे क्या करती है ये जो हब Crops होती है, ये क्या करती है आपकी स्पेसिफिक एडवांटेज प्रोवाइड करती है, ठीक है। स्पेसिफिक एडवांटेज कैसे, for example like vegetables cultivation near city. अगर हम वेजिटेबल को सिटी के नजदीक में उगाते हैं तो क्या करती है, एडवांटेज देती है। कैसे एडवांटेज देती है, क्योंकि सिटी के पास में क्या होगी, मार्केट होगी वहीं पे उसको बेचने के लिए। तो ये हब जो Crops होती है जहां पे आपके लोग बहुत ज्यादा आते हैं, उसकी डिमांड बहुत ज्यादा होती है, वहां पे उसका जो फार्मर्स को उसका बेनिफिट ज्यादा मिलता है, तो उसको क्या बोलेंगे हम, हब Crops में आपकी Crops आएंगी। क्लियर है। नेक्स्ट आप क्या है, रेफ्यूज Crops. क्या है, रेफ्यूज Crops. कौन सी Crops हैं, रेफ्यूज Crops. अगर इसकी बात करें, refuge crops a non BT variety crop. क्या कहते हैं इनको, नॉन बीटी वैरायटी क्रॉप, ठीक है। इसको कहा जाता है is planted in the same field as the BT crop. जो बीटी Crops हमारी होती है, मैंने बीटी कॉटन के बारे में आपको कल बताया था लेक्चर में, आई थिंक कल वाले लेक्चर में मैंने पढ़ा है, ठीक है, तो मुझे जरूरत नहीं है अब यहाँ पे बताने की। हम क्या करते हैं, नॉन बीटी Crops को हम क्या करते हैं, बीटी Crops के साथ में लगाते हैं, सेम फील्ड में लगाएंगे। Which allow some of the targeted insects to survive. ये अलाउ करती है कुछ जो टारगेट इंसेक्ट्स होते हैं सर्वाइव करने के लिए, and produce offsprings with some still susceptible to BT crops and other resistant to it. Example आपका बीटी कॉटन है इसका। नेक्स्ट हम बात करेंगे classification on the basis of pollination. Pollination के बेसिस पे हम क्या करेंगे, Crops को क्लासीफाई करेंगे। किसके बेसिस पे करेंगे, पॉलिनेशन के बेसिस पे करेंगे।
देखो राजीव कुमार, आपका जो पीसीबी से अगर आप एबीसी दोगे तो पेपर तो इजी रहेगा, ठीक है, पेपर इजी रहेगा, थोड़ा सा आपको डाटा याद करना पड़ेगा, तो बेहतर है अगर आप अभी से पढ़ोगे तो इजीली से एग्रीकल्चर से कर पाओगे, लेकिन अगर आप लास्ट टाइम पे देख पढ़ोगे तो आपको दिक्कत होगी डाटा लर्न करने में, क्योंकि डाटा एग्रीकल्चर में बहुत ही ज़्यादा डाटा आपको पढ़ना पड़ता है, ठीक है। बाकी वही स्टूडेंट जानते हैं जो पिछली बार हमारे क्रैश कोर्स में थे, जिनके अभी मैसेज आ रहे थे, ठीक है, जिनके अभी मैसेज आ रहे थे, तो वही स्टूडेंट्स जाते हैं, जानते हैं कि लास्ट टाइम पे एक महीने में ही एग्रीकल्चर पढ़ के वो स्टूडेंट्स गए हैं, सिलेक्शन लिए एक महीने में पढ़ के। जैसे अभी आर्यन कटोच जी आए थे, इनकी सिलेक्शन फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में ICAR में इनकी पालमपुर यूनिवर्सिटी में हुई है, फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में का नाम आया, बट इनको सीट अलॉट हो गई है वेटनरी बीबीएससी में भी, बीबीएससी में NEET के थ्रू सीट अलॉट हुई है, बट इसके थ्रू भी हुई है इनको। बट इन्होंने एग्रीकल्चर लास्ट महीने पैंतालीस दिन में पढ़ा था, अप्रॉक्स चालीस पैंतालीस दिन में ही पढ़ा इन्होंने एग्रीकल्चर ओनली हो गया था। और एग्रीकल्चर इन्होंने फॉलो किया था मेरे नोट्स से, सारे सारे नोट्स मेरे ही पढ़े थे उन्होंने, कहीं से और कहीं कुछ नहीं पढ़ा था, पर पूरा सिलेबस नहीं कर पा पाया, बीच बीच का जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने उस टाइम पे करवा लिया था, ठीक है, डिटेल में। बट आप लोगों के यहाँ पे डिटेल में करवाया जा रहा है पूरा कोर्स, ठीक है। तो यही नोट्स आपको पढ़ने हैं, यहीं से यहीं से क्वेश्चन आएंगे भाई, कहीं से नहीं आएंगे क्वेश्चन, आपको यहीं से आएंगे, ठीक है, बट पढ़ना आपको पड़ेगा। अब जो स्टूडेंट इनको पढ़ेगा, फॉलो करेगा, वो सिलेक्शन लेगा, जो अभी सोया रहेगा रात को कुंभकर्ण की तरह, ठीक है, उसकी सिलेक्शन नहीं हो पाएगी। उसकी सिलेक्शन मतलब कैसे कह सकते हैं उसकी सिलेक्शन होगी, क्लियर है। तो अगर आपको कुछ अच्छा करना है तो आपको सब लोगों से डिफरेंट चलना पड़ेगा। अगर कोई आपका दोस्त रात को सो रहा है तो आपको जागाना पड़ेगा। ये हो सकता है कि आपका आपके साथ जो कंपटीशन दे रहा है, कम्पीट कर रहा है, किसी कोने में बैठा है, वो आपसे अभी इस टाइम पे बैठा हो, पढ़ने बैठा हो, ठीक है। अब वो कंपटीशन है ये, इसमें कम्पीट करना पड़ेगा। जो लोग यहाँ पे क्लास में वो ऐसा ना सोचे कि यार हम बैठे हैं, हमारे दोस्त सोए हैं, वो मतलब सोए हैं, ठीक है, ठीक है, आपका हार्ड वर्क है, ठीक है, हार्ड वर्क कीजिए, आपको इसका जो है फल जरूर मिलेगा। जो आप हार्ड वर्क करोगे ये पे आउट आपको लाइफ में जरूर करता है, कहीं ना कहीं आपको काम आता है, ये हार्ड वर्क आपका बेकार नहीं जाएगा। तो मेहनत इस तरह से करो कि आपकी सिलेक्शन हो पाए, पूरी सौ परसेंट करो, पचास सत्तर परसेंट करके बेनिफिट नहीं है, आपकी सिलेक्शन फिर से रुक जाएगी, कोई बेनिफिट नहीं, जीरो के बराबर है। पूरी हंड्रेड परसेंट पूरी अपनी लगन से तैयारी करो, ठीक है, एग्जामिनेशन क्रैक होगा। चलो नेक्स्ट हम बात करेंगे, आ, हाँ, पॉलिनेशन के बेसिस पे हम पढ़ा रहे थे। अब पॉलिनेशन क्या होता है, देखो पॉलिनेशन में क्या होता है कि जो आपका एंथर होता है, एंथर, ठीक है, जो ये हम आगे जाके पढ़ेंगे और बायोलॉजी में पढ़ोगे आप, sexual reproduction in flowering plants, plus two का चैप्टर आपका, ठीक है, वहां पे पढ़ोगे आप, लेकिन यहाँ पे मैं समझा देता हूँ, ठीक है।
देखो तीन टाइप्स हैं, डिटेल में नहीं जाएंगे, आगे जाके पढ़ेंगे हम, ठीक है। सेल्फ पॉलिनेटेड लेक्चर लंबा जाएगा। सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप कुछ आपकी क्या होती है, सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप होती है, जिसमें क्या होता है, a type of pollination in which the pollen from the anther of the flower is transfer to the stigma. Pollination में क्या होता है कि जो आपका पोलन ग्रेन होता है ना, वो आपका ट्रांसफर होता है किसमें, स्टिग्मा, स्टिग्मा के ऊपर। अगर आपका पोलन जो है, जो आपका पोलन है, अगर आपका पोलन क्या हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है, ट्रांसफर हो रहा है स्टिग्मा, फीमेल पार्ट पे, स्टिग्मा पे, और सेम फ्लावर पे, एक ही फ्लावर पे, फ्लावर एक ही है, उसमें आपका पोलन ट्रांसफर हो रहा है स्टिग्मा पे, तो उसको क्या बोलेंगे हम, सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप बोलेंगे। एग्जांपल क्या है, वीट है, पैडी है, बार्ले है, चिकपी है, ग्रीन ग्राम है, पी है, सोयाबीन है, ग्राउंडनट है। ये सारे क्या एग्जांपल्स हैं आपके, किसके एग्जांपल्स हैं, सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप के हैं, जिसमें आपकी सेल्फ पॉलिनेशन होती है, ठीक है। इसमें आपका पोलन ग्रेन क्या करेगा, पोलन फ्रॉम एंथर से स्टिग्मा की तरफ ट्रांसफर होगा, और सेम फ्लावर, फ्लावर कैसा होगा, सेम, एक ही फ्लावर होगा, ठीक है, सेम फ्लावर और सेम प्लांट में होगा ये, क्लियर है, सेल्फ पॉलिनेशन। अगर हम क्रॉस पॉलिनेशन की बात करें तो इसमें क्या होता है, a type of pollination in which the pollen from the anther of a flower, flower का जो पोलन होगा, ठीक है, एंथर का जो पोलन होगा वो ट्रांसफर होगा स्टिग्मा के ऊपर, और फ्लावर कैसा होगा, वो अनदर प्लांट का फ्लावर होगा, वो एक ही प्लांट पे फ्लावर नहीं होगा, दूसरे प्लांट पे होगा, ठीक है। दो डिफरेंट प्लांट्स, एक प्लांट का जो फ्लावर है वहां से पोलन ग्रेन आपका गिरेगा किसमें, वेक्टर होंगे इसके, ठीक है, वेक्टर आपका वाटर के द्वारा हो सकता है, आपका विंड के द्वारा हो सकता है, इंसेक्ट के द्वारा आपकी पॉलिनेशन हो सकती है, ठीक है। आप बायोलॉजी में पढ़ोगे, ये इसका टॉपिक नहीं है, डिटेल में वहां पे आपको पढ़ाया जाएगा, क्लियर है। तो एंड तो आपका क्या कहलाएगा, क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप कहलाएगा। तो क्रॉस पॉलिनेशन आपकी कौन कौन सी इसकी एग्जांपल है, मेज में होती है क्रॉस पॉलिनेशन, पर्ल मिलेट में होती है, कैस्टर में होती है, सनफ्लावर में होती है, सैफफ्लावर में होती है, शुगर बीट में होती है, ऑनियन में होती है, कॉलीफ्लावर में होती है। ये एग्जांपल्स हैं जो इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, मैं सारे लिख के यहाँ पे रखा हूँ, सारे एग्जांपल्स लिख के रखा हूँ मैं, ठीक है, सारे एग्जांपल्स यहाँ पे मैं लिख के रखा हूँ। सर नीमरा सुंडा में बहुत ज़्यादा सिलेबस है तो उससे कब कैसे पढ़ सकते हैं सर? देखो नीमरा सुंडा के ऊपर ही डिपेंड ना रहें, ठीक है। नीमरा सुंडा बुक वही स्टूडेंट फॉलो करें जिन स्टूडेंट्स के बेसिक क्लियर हैं, जिनके बेसिक क्लियर नहीं है नीमरा सुंडा पढ़ोगे आप, ठीक है, आपको बेसिक क्लियर नहीं है तो आप जरूर क्या करोगे, आपको आपको कहने की स्कोर कम होगा। क्यों होगा? क्योंकि नीमरा सुंडा में क्या आपके बिल्कुल शॉर्ट में दिया है, वन वन लाइन में दिया है, तो आपके जितने भी देखना आपने व्हीट क्रॉप देखना, व्हीट क्रॉप एक पेज में खत्म कर दिए हैं। अब व्हीट क्रॉप से क्वेश्चन जो आपको इतने वाइड आते हैं, ठीक है, आपकी राइस क्रॉप हो गया, वहां से क्वेश्चन इतने वाइड पूछे जाते हैं, तो नीमरा सुंडा से आपके नहीं हो पाएंगे। आपको पहले कंसेप्चुअल, आपको फंडामेंटल अच्छे से पढ़ने पड़ेंगे, तभी आप जा सकते हो नीमरा सुंडा पे, ठीक है। नीमरा सुंडा उस स्टूडेंट के लिए जिनके बेसिक्स क्लियर हैं, जिनके बेसिक क्लियर नहीं है वो नीमरा सुंडा पहले फॉलो करें, आपको क्या होगा, आपके क्वेश्चंस नहीं निकल पाएंगे एग्जामिनेशन में, नहीं हो पाएंगे, क्लियर है। मैं पहले ही बता दूं आपको सच्चाई।
सर के नोट्स पढ़ो सब क्लियर हो जाएगा। महक सर आपका समझ सब क्लियर हो जाता है, एग्रीकल्चर का आपका समझाया सब क्लियर हो जाता है। ये मुझे नहीं पता, ये आप लोगों को पता होगा, ठीक है, कि मेरा समझाया हुआ आपको क्लियर होता है नहीं होता है। बाकी इसके लिए देखो आ, आपकी फीडबैक हम ज़रूर लेंगे, ठीक है। मंथली आपके फीडबैक होंगे, जिस क्लास में आपको दिक्कत आएगी किसी भी कोर्स में, अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में दिक्कत आ रही है टीचर की वजह से, तो टीचर के पढ़ाने में कोई दिक्कत है, तो उसके लिए फीडबैक्स आपके होंगे। और मैं यही चाहूँगा कि जो गलतियाँ, ठीक है, जो अगर आपको समझ नहीं आ रहा है आप बिल्कुल फीडबैक में बताइएगा, तो ज़रूर उस चीज़ को हम सुधारने की कोशिश करेंगे, क्लियर है। और कोई भी इंसान हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट होता है आपका गॉड ही होता है, भगवान होता है, क्लियर है। सौ परसेंट कोई नहीं होता है, कहीं ना कहीं चूक कहीं कहीं ना कहीं रह जाती है, क्लियर है, क्योंकि इंसान गलतियों का पुतला है। बट गलतियों को इम्प्रूव करना, अगर हम इंसान अगर गलतियों को इम्प्रूव करता है, उसको सुधारता है, तो गलती नहीं कहलाती है। बट अगर गलती करके फिर से वही गलती करता है तो वो गलती आपकी कहलाती है, ठीक है। बाकी आपके often cross pollinated crops most important question यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। Often cross pollinated crops in some crops, कुछ आपकी क्रॉप्स क्रॉप्स ऐसी होती हैं, in some crop plants cross pollinated often exceed 5% and may reach 30%. Such species are generally known as often cross-pollinated crops. Cross-pollination, also called allogamy, occurs when the pollen is uh, delivered to a flower from a different plant. Plants adapted to outcross or cross-pollinated often have taller stamens than. देखो इसमें क्या होता है, इन सम क्रॉप्स, कुछ क्रॉप्स ऐसी होती हैं, ठीक है, इसमें क्या होता है, cross pollinated often exceed five percent. देखो ऐसी आपकी क्रॉप्स जिसमें आपकी क्या है, जो भी क्रॉस पॉलिनेशन है, ठीक है, जो आपकी क्रॉस पॉलिनेशन है वो आपकी क्या होती है, आपकी कम होती है, फाइव परसेंट होती है। और आपकी सेल्फ मतलब ऑफन क्रॉस पॉलिनेट का मतलब यह है कि आपकी क्रॉस और सेल्फ आपकी कोई भी पॉलिनेशन वहां पे हो सकती है, ठीक है। आपकी क्रॉस संभावना किसकी रहती है, आपकी क्रॉस पॉलिनेशन की आपकी ज्यादा रहती है, सेल्फ की आपकी कम रहती है। कुछ आपकी क्रॉप्स ऐसी होती है, जैसे एग्जांपल आपकी स्वर्गम है, इसके देखो एग्जाम्पल ही पूछ जाएंगे आपसे, स्वर्गम, कॉटन, टोबैको, ओकरा और ब्रिंजल। मोस्ट इंपॉर्टेंट ब्रिंजल है आपका, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन मैंने देखा है, जैसे क्वेश्चन है ये कहीं ना कहीं मैंने एग्जाम में दिया है, ठीक है, मुझे नहीं याद है कौन सा एग्जाम दिया था मैंने, बट ये क्वेश्चन अराइज हुआ था ब्रिंजल वाला। ऑफन क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप्स का ये एग्जाम्पल है ब्रिंजल, ठीक है। क्या है, ऑफन स्वर्गम है, कॉटन है, टोबैको है, ओकरा है, ब्रिंजल है, जिसमें कि आपकी क्रॉस पॉलिनेशन हो सकती है, सेल्फ भी हो सकती है, कोई भी आपकी पॉलिनेशन हो सकती है इसमें, क्लियर है।
नेक्स्ट आपका जो ऑफन क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है, इसके आपके पांच टाइप और हैं, फाइव टाइप्स हैं। कौन कौन से हैं? पहला आपका है क्लिस्टोगैमी। क्लिस्टोगैमी क्या है? Self pollination is closed flower. देखो इसमें सेल्फ पॉलिनेशन होगी, क्लिस्टोगैमी में क्या होगी? सेल्फ पॉलिनेशन होगी, ठीक है, यहाँ पे सेल्फ पॉलिनेशन होगी और क्या होगी, जो फ्लावर होगा आपका क्लोज होगा, ठीक है। अब यहाँ पे अभी क्रॉस पॉलिनेशन नहीं होगी, यहाँ पे क्रॉस पॉलिनेशन नहीं होगी। और देखो जो आपका ऑफन क्रॉस पॉलिनेटेड जो आपके प्लांट्स होते हैं उसमें आपकी फाइव परसेंट ओनली आपकी क्रॉस पॉलिनेशन होती है, ठीक है, फाइव टू थर्टी परसेंट होती है, क्लियर है। क्रॉस पॉलिनेशन आपकी क्या होगा यहाँ पे आपकी नहीं होगी, क्योंकि जो आपका फ्लावर है यहाँ पे वो क्या है, आपका क्लोज है, बंद फ्लावर में क्रॉस पॉलिनेशन होगी नहीं, वहां पे क्या होगी आपकी सेल्फ पॉलिनेशन आपकी होगी, ठीक है। तो फ्लावर ओपन आफ्टर पॉलिनेशन, जैसे आपकी पॉलिनेशन हो जाएगी तो फ्लावर क्या हो जाएगा आपका क्लिस्टोगैमी में ओपन हो जाएगा, ठीक है। जैसे पॉलिनेशन होगी, पॉलिनेशन होने के बाद फ्लावर क्या होगा, ओपन होगा, उससे पहले ओपन नहीं होगा, तो इसलिए वहां पे आपकी क्रॉस पॉलिनेशन नहीं होती है, वहां पे सिर्फ आपकी सेल्फ पॉलिनेशन होती है क्लेस्टोगैमी में, ठीक है। ये नोट्स आपको नहीं मिलेंगे बच्चों, मैंने आपको बता दूं, ठीक है, नोट्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। ये मैं खुद से नोट्स बनाया हूं तो इसलिए अच्छे से इनको बना लो, ठीक है, बहुत कीमती है ये नोट्स आपके। व्हीट हो गया, बार्ले हो गया, एग्जाम्पल क्या है इसके, व्हीट है, बार्ले है। इसका जो फ्लावर होता है ना आपका, जब पॉलिनेशन हो जाए तो पॉलिनेशन के बाद आपका ओपन होता है। और व्हीट आपका क्या था, सेल्फ पॉलिनेशन का भी एग्जाम्पल है आपका व्हीट, ठीक है। इसमें सेल्फ पॉलिनेशन होती है, लेकिन ये आपका क्लिस्टोगैमी किसका टाइप है आपका, ऑफन क्रॉस पॉलिनेशन का है। नेक्स्ट आपका प्रोटेंड्रस। प्रोटेंड्रस की बात करें, male flower matures before the female flower, यहाँ पे लगा इसको काट देना, ठीक है। देखो इसमें क्या होगा, जो मेल फ्लावर होगा वो पहले ही मैच्योर हो जाएगा फीमेल फ्लावर से, हम क्या बोलेंगे उसको, प्रोटेंड्रस बोलेंगे। एग्जांपल क्या है, मेज है, मेज में क्या हो जाता है आपका, मेल जो फ्लावर है आपका पहले मैच्योर हो जाता है फीमेल से, क्लियर है। नेक्स्ट क्या है, प्रोटोगाइनी है। प्रोटोगाइनी की बात करें तो फीमेल फ्लावर है ये आपका पहले उल्टा है आपका प्रोटेंड्रस से। इसमें क्या होगा, फीमेल फ्लावर आपकी मैच्योर होगी मेल फ्लावर से पहले, मेल फ्लावर से पहले आपकी क्या हो जाएगी, फीमेल फ्लावर मैच्योर हो जाएगी। एग्जाम्पल क्या है इसका, पर्ल मिलेट है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे मोनोशियस की बात करेंगे। अगर मोनोशियस की बात करें तो ये मोनोशियस जो आपकी Crops होती हैं क्या होती है, male and female flowers are present on same plant on different location. Male और फीमेल फ्लावर क्या है, एक ही प्लांट पे है, एक ही पौधे पे है और डिफरेंट लोकेशन पे है। डिफरेंट लोकेशन का मतलब क्या है, जैसे ये क्या है कि आपके पास प्लांट है, यहाँ पे क्या लगा हुआ है, मेल फ्लावर है, ठीक है, यहाँ पे क्या है आपका फीमेल फ्लावर है, ठीक है। ये मेल फ्लावर यहाँ पे, फीमेल यहाँ पे है, एक ही प्लांट पे है, लेकिन लोकेशन क्या है, अलग अलग लोकेशन है दोनों की। तो क्या कहलाएगा आपका, मोनोसियस प्लांट कहलाएगा, मोनोसियस Crops आपकी कहलाएगी। इसके एग्जांपल्स क्या क्या हैं, इसका एग्जांपल आपको मेज रखना है, मेज आपका मोनोसियस में आता है, ठीक है। डायोसियस की बात करें तो डायोसियस की बात करें, मेल और female flowers are present on different plants. इसमें मेल मेल क्या होगा?
एक प्लांट में मेल होगा, दूसरे में क्या होगा, फीमेल होगा, फीमेल किसी और प्लांट में होगा, ठीक है। मेल प्लांट कोई और ही प्लांट होगा, मेल फीमेल आपकी दोनों एक प्लांट में नहीं होंगे, अलग अलग प्लांट पे होंगे, तो अलग अलग रहेंगे, ठीक है। और वो डायोसिस है, क्या है, डायोसिस है। मतलब ऐसा समझो, एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ कि डायोसिस का मतलब, डायोसिस मतलब याद करने का तरीका, जैसे मैं याद करता हूँ, ठीक है। डायोसिस का मतलब यहाँ पे क्या हुआ है, डाइवोर्स हो चुका है, किसका, मेल और फीमेल का। क्या करेंगे, डाइवोर्स हो गया तो दोनों अलग अलग घरों में रहेंगे, क्या रहेंगे, कहाँ रहेंगे, अलग अलग, मेल अलग रहेगा, फीमेल अलग रहेगी, ठीक है। ऐसे आप याद रख सकते हो, ये एक तरीका होता है याद करने का, जैसे मैं याद चीजों को करता था, ठीक है। लंबे समय तक चीजें याद रहती है, अभी तक भी मुझे याद नहीं है, ठीक है। एग्जाम्पल्स क्या है, डेट पाम है और पपाया है, ठीक है। इनके मेल और फीमेल क्या रहते हैं, अलग अलग रहते हैं भाई, क्योंकि इनका डाइवर्स हो चुका है, डायोसिस है, ये क्या है, डायोसिस है आपके, क्लियर है। मोनोसियस दोनों इकट्ठे रहेंगे बेचारे, दोनों इकट्ठे रहेंगे, जैसे मेज है, क्लियर है। नेक्स्ट आप है on the basis of photo periodism. Photo periodism के बेसिस पे हम क्या करेंगे, क्रॉप को क्लासीफाई करेंगे। फोटो का मतलब क्या होता है, लाइट, लाइट, ठीक है। पीरियोडिज्म का मतलब क्या होता है, ड्यूरेशन, यानी कि लाइट की ड्यूरेशन, यानी कि जो लाइट है उसकी समय अवधि को लेके यहाँ पे बात की जाएगी कि लाइट की जो ड्यूरेशन है कितने समय तक रहती है, ठीक है। तो फोटो पीरियोडिज्म जो टर्म है किसने दी थी आपकी, कार्नर और एलार्ड ने दी थी। ये साइंटिस्ट कौन थे, कार्नर और एलार्ड थे, ठीक है। Alternation of darkness and light induce flowering plant, ये देखो फ्लावरिंग को लेके यहाँ पे टर्म्स दी गई थी फोटोपीरियोडिज्म, ठीक है। अब देखो ये तीन तरह से डिवाइडेड है, कुछ आपके एसडीपी, एसडीपी का मतलब क्या है, SDP stands for short day plant. कुछ आपके क्या होते हैं, शॉर्ट डे प्लांट्स होते हैं, जिसमें क्या होता है, day length is less than 12 hours. Short day plant में क्या होता है, दिन की जो लेंथ होती है वो क्या होती है, 12 घंटे से कम होती है। यानी कि शॉर्ट डे प्लांट में क्या होता है, इसके लिए जो सनलाइट होती है, सनलाइट जो होती है, सनलाइट की जो ड्यूरेशन होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, 12 घंटे से कम होनी चाहिए, ठीक है। शॉर्ट डे प्लांट की जो सनलाइट की जो ड्यूरेशन रहती है 12 घंटे से कम रहती है, क्योंकि सनलाइट आपकी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है फ्लावरिंग स्टेज में। जब प्लांट फ्लावरिंग स्टेज में होता है, इसकी फ्लावर की फॉर्मेशन के लिए सनलाइट कितनी होनी चाहिए, 12 घंटे से कम होनी चाहिए शॉर्ट डे प्लांट्स में। शॉर्ट डे प्लांट्स में जो फ्लावरिंग स्टेज है, ठीक है, फ्लावर की ग्रोथ के लिए क्या होना चाहिए, जो सनलाइट है 12 घंटे से कम उसकी अवधि होनी चाहिए, तो वो शॉर्ट डे प्लांट कहलाएगा। एग्जाम्पल क्या है इसकी, जितनी भी खरीफ Crops हैं, खरीफ Crops सारी सारी mostly kharif crops are are under in short day plants.
खरीफ Crops किसमें आती है? शॉर्ट डे प्लांट में आती है। अगर आपको इतना याद होगा, खरीफ क्रॉप आपने याद रखा होगा कि शॉर्ट डे प्लांट का एग्जांपल कौन सा, खरीफ खरीफ Crops आपकी क्या है, शॉर्ट डे प्लांट है, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अगर रट्टा ना मार पाओ एग्जाम्पल्स में तो आप इतना याद रखो कि खरीफ Crops जो भी हो शॉर्ट डे प्लांट में आएगी, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब Agronomy के अंदर जो आप राइस पढ़ोगे, व्हीट पढ़ोगे, बार्ले पढ़ोगे, मेज पढ़ोगे, सोरगम पढ़ोगे, जितनी भी Crops पढ़ोगे वहां पे सभी Crops का आपको पता होना चाहिए कौन सी शॉर्ट डे है, कौन सी लॉन्ग डे है। जब नेक्स्ट आपके लेक्चर आएंगे मैं पूछूंगा आपसे, जब व्हीट पढ़ेंगे हम डिटेल में, ठीक है, तो वहां पूछूंगा व्हीट आपकी शॉर्ट डे है कि लॉन्ग डे है। आपको कंसेप्ट दिमाग में होना चाहिए कि शॉर्ट डे प्लांट कौन सी Crops आएगी इसमें, खरीफ Crops आएगी। एग्जांपल क्या है, सोयाबीन, टोबैको, पोटैटो, पैडी और pearl millet. These all are the examples of these all are the examples of short day plants. किसके एग्जांपल हैं ये? शॉर्ट डे प्लांट्स के एग्जांपल्स हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे लॉन्ग डे प्लांट्स की। अगर हम लॉन्ग डे प्लांट्स की बात करें तो day length is more than 12 hours, 12 घंटे से क्या रहेगी, दिन की अवधि क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी सनलाइट की, मेनली सनलाइट की बात यहाँ पे की जा रही है, ठीक है। तो इसकी फ्लावरिंग की ग्रोथ के लिए, फ्लावर की अच्छी ग्रोथ के लिए क्या चाहिए, जो सनलाइट है उसकी ड्यूरेशन 12 घंटे से ज्यादा चाहिए होती है। इसके एग्जांपल्स क्या है, रेडिश हो गया, व्हीट हो गया, बार्ले हो गया, ग्राम हो गया। इसमें आपकी कौन सी Crops आती है, मोस्टली आपकी रबी Crops आती है। इसमें कौन सी आती है, मोस्टली रबी Crops. ये लिख लो आप, यहाँ पे नोट्स में नहीं मिलेगा आपको ये। मोस्टली इसमें कौन सी Crops आती हैं, मोस्टली आपकी रबी Crops आपकी आती हैं लॉन्ग डे प्लांट्स में, ठीक है। लॉन्ग डे प्लांट्स में कौन सी आती है, रबी Crops आपकी आती हैं। बच्चे कुछ भाग चुके हैं लेक्चर से, नींद लग चुकी है बेचारे बच्चों को। ये थोड़ा सा रहा, ज्यादा नहीं है, अब खत्म होने वाले हैं, हमारा सफर थोड़ा सा रहा अब। कुछ आपके डे न्यूट्रल प्लांट्स होते हैं। जो डे न्यूट्रल प्लांट्स होते हैं ऐसे प्लांट होते हैं इनको लेना देना किसी से नहीं है, इनको सनलाइट से कोई लेना देना नहीं है। सनलाइट 12 घंटे आए, 10 घंटे आए, 10 12 घंटे आए, 13 14 15, 4 घंटे आए, 2 घंटे आए, इनको इन Crops को सनलाइट से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। वो क्या होती है, डे न्यूट्रल Crops आपकी होती है, प्लांट्स होते हैं। इसके एग्जांपल्स क्या है, पी है, टोमेटो है, सनफ्लावर है, कॉटन हो गया, मेज हो गया, टोबैको हो गया, ठीक है। ये क्या आपके डे न्यूट्रल प्लांट्स हैं। क्या है, डे न्यूट्रल प्लांट्स है आपके ये। आपको अगर डे न्यूट्रल प्लांट्स याद हो ना तो शॉर्ट डे और लॉन्ग डे प्लांट आपको याद हो जाएंगे। शॉर्ट डे में खरीफ क्रॉप का ट्रिक लगा लो, लॉन्ग डे में आपको रबी Crops की ट्रिक लगानी है, बट डे न्यूट्रल प्लांट्स आपको याद रखने हैं इसमें। Pea, tomato, sunflower, cotton, maize, tobacco, ये आपको याद हो गए तो ऊपर वाले याद करने की जरूरत नहीं है। खरीफ और रबी Crops का कंसेप्ट आपको लगा देना है, यहाँ पे आपको यहाँ पे कंसेप्ट लगा लेना है, क्लियर है। देखो लास्ट में मुझे क्या करना पड़ा, यहाँ पे नोट्स ऐसे चिपकाने पड़े क्योंकि तब मुझे क्लास लेने में 12 बज जाते, ठीक है। मुझे ऐसे ही नोट्स अपने लगाने पड़े यहाँ पे जाके, ठीक है। तो इसके मैं टाइप नहीं कर पाया।
आदित्य आपको टोबैको जो आपका ये डे न्यूट्रल में आएगा आपका, ठीक है, डे न्यूट्रल में आएगा आपका टोबैको, डे न्यूट्रल में आएगा ये, क्लियर है। हम नेक्स्ट बात करेंगे बोटेनिकल classification. लास्ट classification हमारी है बोटेनिकल। देखो बोटेनिकल की बात करें, यहाँ पे हम फैमिली के बेसिस पे हम क्या करें, क्लासीफाई करेंगे। कुछ आप हमारी Crops होती है ग्रेमिनी फैमिली में होती है, ग्रेमिनी का दूसरा नाम क्या है, पोएसी है, ठीक है। और इसमें जो ग्रासेस हैं हमारे, जो मोनोकॉट ग्रासेस है सारे, वो हमारे किसमें आ जाएंगे, ग्रेमिनी फैमिली में आते हैं सारे सारे, ठीक है। और जो ग्रेमिनी फैमिली में जो भी Crops आती हैं वो क्या होती है आपकी, नैरो लीव्स होती हैं, ठीक है। लीव्स कैसी नैरो होती है उनकी, नैरो पतली, ऐसी लंबी पतली पतली होगी लीव्स होंगी, ठीक है। और मोनोकॉट जो हमारे प्लांट्स होते हैं वो सारे ग्रेमिनी फैमिली में आते हैं। और फ्रूट्स में, ठीक है, वो आपको हमारी क्या है, ग्रेमिनी फैमिली में आती है, ठीक है। All cereals, sugarcane, bamboo, all grasses, जितनी भी सीरियल Crops हैं सारी की सारी सीरियल Crops पोएसी ग्रेमिनी फैमिली में हमारी आती है, याद रखना है, ठीक है। जितनी भी सीरियल Crops हैं आपकी ग्रेमिनी फैमिली में आती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे लेग्यूमिनेसी, ठीक है, लेग्यूमिनेसी क्रॉप की बात करेंगे। इसका दूसरा नाम क्या है, फेबिएसी है। और जो लेग्यूमिनेसी में कौन सी क्रॉप आती है, जो डाइकॉट Crops होती हैं। यहाँ पे ग्रेमिनी में सिंपल रखना, मोनोकॉट Crops जो भी होंगी वो आपकी ग्रेमिनी में आएगी, डाइकॉट जो Crops होंगी आपकी किस में आएगी, आपकी लेग्यूमिनेसी में आएगी, ठीक है। जैसे आपकी बीन फैमिली वाली जो Crops हैं, जैसे आपकी बीन फैमिली में कौन कौन सी आती है, नीचे पढ़ेंगे हम एग्जाम्पल्स। तो इसकी लीव्स कैसी होती है लेग्यूमिनेसी Crops की, वो ब्रॉड लीव्स होती हैं, डाइकॉट होती है, ठीक है। जो इसका फ्रूट होता है वो कैसा होता है, लोमेंटम टाइप का इसका फ्रूट फ्रूट होता है। और इसका कैसा होता है, कैरियोप्सिस टाइप का फ्रूट होता है। ग्रेमिनी फैमिली का जो फ्रूट टाइप होता है कैसा, कैरियोप्सिस होता है। और जो आपकी लेग्यूमिनेसी फैमिली होती है इसका जो फ्रूट टाइप होता है वो कैसा होता है आपका, लोमेंटम टाइप का होता है। इसकी सब फैमिली इसके अंदर आती है लेग्यूमिनेसी के अंदर कौन कौन सी सब फैमिलीज है इसकी, ठीक है, पेप्लियोनेसी, ठीक है, सिसा, पिनोडिएसी, ठीक है, मिमोसिडिएसी, ये क्या है इसकी सब फैमिलीज हैं, ठीक है। जितनी भी आपकी पल्सीज हैं वो सारी किस में आ जाएगी आपकी, लेग्यूमिनेसी में आ जाएगी सारी पल्सीज आपकी, जैसे आपका कॉपी है, ठीक है, और ग्राउंड नट आपका आ जाएगा, ठीक है, और क्लस्टर बीन आपका इसका एग्जाम्पल है, सोयाबीन आपका एग्जाम्पल है, ठीक है, सनहम्प आपका एग्जाम्पल है, ल्यूसर्ने आपका एग्जाम्पल है, ठीक है, और सस्पेनिया आपका एग्जाम्पल है, ठीक है, और बरसीम, सॉरी बरसीम आपका एग्जाम्पल है, और आपका आ, फेनुग्रीक आपका एग्जांपल है। और जितनी भी बीन्स वाली जो आपकी फैमिली है ना, बीन्स वाली जो आपकी Crops हैं, वो सारी सारी किसमें आती है, लेग्यूमिनेसी में आती है। किसमें आती है, लेग्यूमिनेसी में आती है। क्लियर है, ये आपकी सारी सारी किसमें आ जाएगी, लेग्यूमिनेसी में आ जाएगी। लेकिन मैं ये कल तक आपको टाइप करके दे दूंगा, ठीक है। वैसे भी समझ तो आपको आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, दिख रहा है, अच्छे से दिख रहा है नोट्स में, बट मैं टाइप करके इसको इनको दूंगा आपको। नेक्स्ट हम बात करें सोलेनेसी क्रॉप की। अगर सोलेनेसी की बात करें तो इसमें क्या आएगी, potato, tomato, chilli, brinjal, tobacco, ashwagandha और धतेरा, ठीक है। सारे एग्जांपल्स किसके हैं, सोलेनेसी क्रॉप के हैं। नेक्स्ट आपकी मालवेसी क्रॉप है, ये फैमिली के नाम है, इसमें कॉटन हो गया आपका, नीफ हो गया, ओकरा हो गया, चाइना रोज हो गया, ठीक है, ये क्या है इसके एग्जाम्पल्स है। नेक्स्ट है कंपोजिटी, ठीक है, और इसका दूसरा नाम क्या है, Asteraceae family, Asteraceae Compositae. Examples क्या है, सनफ्लावर हो गया, सैफ्लावर हो गया, मैरीगोल्ड हो गया, नाइगर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आपकी क्रूसीफेरेसी है, जिसका दूसरा नाम क्या है, ब्रासिकेसी है। इसमें एग्जांपल्स क्या क्या है, कोल Crops जो आपकी हैं, हम आपके हॉर्टिकल्चर में पढ़ाने वाला हूं मैं आपको कोल Crops के बारे में, वहां पे डिटेल में पढ़ेंगे कोल Crops का कंसेप्ट, क्लियर है। कॉलीफ्लावर इसमें आ जाती है आपकी, कैबेज आ जाती है, कोल क्रॉप में आपकी आएगी जो आपकी कॉलीफ्लावर हो गया, कैबेज हो गया इसमें, ठीक है, ये सारी आपकी इसमें आएगी, कोल Crops में आ जाएगी, क्लियर है। और मस्टर्ड भी इसका एग्जाम्पल है आपका, ठीक है। नेक्स्ट आपकी कौन सी है, कुकरबिटेसी है। और कुकरबिटेसी फैमिली की बात करें तो ये जो फैमिली है आपकी कुकरबिटेसी, ठीक है, लार्जेस्ट फैमिली ऑफ वेजिटेबल, ये वेजिटेबल की सबसे largest family Cucurbitaceae. Vegetable science की बात करें तो उसमें सबसे लार्जेस्ट फैमिली ये है, ठीक है। तो पंपकिन हो गया, कुकुम्बर हो गया, बॉटल गार्ड हो गया, इसके एग्जांपल जिसके इस फैमिली में आएंगे आपके, स्पॉन्जी गार्ड हो गया, रिज गार्ड हो गया, बीटर गार्ड हो गया, ठीक है, अगर पॉइंटेड गार्ड हो गया, वाटर मिलोन हो गया, मस्क मिलोन हो गया, ये एग्जांपल्स क्या है, कुकरबिटेसी फैमिली के एग्जांपल्स हैं आपके। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपकी है चिनोपोडिएसी। चिनोपोडिएसी में आपके एग्जांपल्स कौन से आएंगे, स्पाइनेच आ जाएगा, शुगर बीट आ जाएगा, बथुआ आ जाएगा। नेक्स्ट आपके तिलिएसी है, इसमें फालसा आ जाएगा आपका, ठीक है, और इसमें आपका हाँ फालसा याद रखना है। फिर नेक्स्ट आपकी है लिनिएसी है, लिनिएसी एग्जांपल आपका क्या है, लिनसीड आपका एग्जांपल क्या है, लिनिएसी का। और नेक्स्ट आपका है पिडालिएसी है, इसका एग्जांपल क्या है, सीसम है, क्या है, सीसम है। और इसका देखो सिंपल सा तरीका है, चार्ट लगा लेना इसका जाके बना के, कल तक चार्ट बनाना, दिमाग में लगा लेना और इसको इनको लर्न कर देना एग्जाम्पल्स को, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको जो ये लेक्चर आज का हुआ है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से, मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका ये लेक्चर है, क्लियर है। आपको क्या करना है, इस लेक्चर को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, अच्छे से पढ़ना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका क्या है, ये कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आपका ये।
हाँ आदिति जी, ये टोबैको आपका डे न्यूट्रल में आएगा, ये आपका क्लियर है। देखो रात के एक बजने वाले हैं, ठीक है, बहुत ही लंबी क्लास चली आपकी, और थैंक यू सो मच भाई। कोई डाउट्स हो, कोई कंफ्यूजन हो तो आप व्हाट्सएप कर सकते हो 8219842911 पे व्हाट्सएप कीजिए मुझे, ठीक है, आप कॉल कर सकते हो किसी तरह का डाउट्स हो आपका, ठीक है। मैं फ्री हुआ तो आपको रिप्लाई मिल जाएंगे। और बाकी आप इंस्पायरिंग लर्निंग जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे आपको नोट्स इसके मिल जाएंगे। बाकी ICAR का बैच अगर आपको ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया गया है, जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा। और टेलीग्राम चैनल आपको वहाँ पे नोट्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, तो टेलीग्राम चैनल जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा। हाँ कल आपका केमिस्ट्री का होगा, कल सिलेबस होगा, परसों आपका मॉर्निंग में क्लास होगा छः से सात बजे बजे मॉर्निंग को, और कल आपका सिलेबस डिस्कस किया जाएगा केमिस्ट्री का। ये टाइमिंग आपको कल बता दी जाएगी, क्लियर है। टाइमिंग आपको बता दी जाएगी केमिस्ट्री कब आपकी टाइमिंग रहेगी। बाकी अभी क्लास में कौन कौन है, थोड़ी अटेंडेंस मुझे देंगे आप क्या, ताकि मैं थोड़ा सा लगा पाऊँ आइडिया यार कौन कौन स्टूडेंट है जो एक बजे तक बैठे हैं। यस, यहाँ पे पूजा मौर्य का डाउट है, सर कैस्टर किस में आता है? देखो कैस्टर का मैं आपको बता दूं, जो कैस्टर आपकी क्रॉप है, ठीक है, ये आपकी रबी Crops में भी आती है और खरीफ में भी आती है, ठीक है। जो कैस्टर आपकी रबी और खरीफ में दोनों में आती है, क्लियर है पूजा। तो ये एक्सेप्शन है आपकी, क्योंकि इसकी जो कल्टीवेशन की जाती है बोथ सीजन में की जाती है आपकी कैस्टर की।
तो जो कैस्टर आपका, इसको लिख लो आप सभी साइड में जाके, आपका लॉन्ग डे प्लांट्स में आएगा, एलडीपी में आएगा ये लॉन्ग डे प्लांट्स में कैस्टर। आदित्य अंजना सृष्टि है, पूजा है, महक है, आप ही क्लास में, बाकी तो सारे भागे होंगे। कोई और डाउट आपका, आपका कोई भी? कैस्टर का बोटेनिकल नेम देखो, कैस्टर का बोटेनिकल नेम आपको ऐसे याद नहीं रखना है कि रेयरली चांस होते हैं इसके पूछने के एग्जामिनर के।
Yes, am I audible? जो बरसीम है ना आपकी, बीड नहीं है आपका ये, ठीक है, बरसीम आपका बीड नहीं है, मेरी वॉइस चली गई थी, ठीक है, बैटरी लो हो गई थी। ये बीड नहीं आपका बरसीम, ये आपकी फोडर क्रॉप में आती है, ठीक है, फोडर क्रॉप में आती है बरसीम, ये क्रॉप है। और जो आपकी कैस्टर की फैमिली है, इसकी यूफोरबिएसी फैमिली है, कैस्टर की Euphorbiaceae is the family of castor. Clear है? चलिए आज के लेक्चर में इतना ही, बाकी मिलते हैं कल शाम को नेक्स्ट लेक्चर के साथ। आप सभी का धन्यवाद और देखते रहिए रेवती रमन के साथ inspiring Agricon tech channel. Good night all of you.